एलो स्ट्वेंट्स वेल्कम बैक क्लास 12 फिजिक्स का चैप्टर 3 स्टार्ट करने जा रहे हैं इससे जो इनीशल टॉपिक से हमारे ओम्स लॉव और इंट्रोडक्शन पार्ट वह बहुत एजी है वह क्लास 10 का रिकैप्टुलेशन है मैं ड्रिफ्ट विलोसिटी एट इस मीन अधिन्स दे मेकानिजम ओफ करेंट फ्लो से स्टार्ट कर रहा हूं ठीक है तो मेकानिजम ओफ करेंट फ्लो एंड ड्रिफ्ट व्लोसिटी हमारा आज का पहले टॉपिक है चैप्टर नबर 3 क्लास 12 यह से इंपोर्टेंट पार्ट आपका शुरू जाता है इस चैप्टर का सबके लिए यह चैप्टर बहुत जादा इंपॉर्टेंट है ठीक है नोट्स के लिए मैंने बिल्कुल लाइन बाइन जो भी चीज़े रिक्वाइमेंट है आपको सब्जेक्टिव वोड में लिखने के लिए वो मैंने यहाँ पे लिख दी है ठीक है अब साथ साथ इसके स में लाज नंबर फ्री एलेक्ट्रोंस होते हैं तो जब एलेक्ट्रिक फील्ड अपलाई नहीं हो रही है तो उसमें एक थर्मल एनरजी होती है जिसके करण इलेक्ट्रोंस मूमेंट करते हैं तो वहाँ से हम उसकी एवरेज विलोसिटी निकालेंगे सबसे पहले सबसे पहले हम इसकी एवरेज विलोसिटी कैसे निकालेंगे इसका मतलब क्या है अगर हम कै भी रहे है कि एनरजी है उसमें थर्मल एनरजी है लेकिन इलेक्ट्रोंस के एवरेज विलोसिटी जीरो आ रही है इसका मतलब कोई भी the net charge of flow हो रहा है कोई भी charge flow नहीं हो रहा है किसी direction में there is no net flow of the charge in any direction ठीक है initially तो charge net flow नहीं हो रहा था clear है अब देखिए अब अगर charge flow नहीं हो रहा है तो कोई current नहीं हो गए initially अब जब आप electric field apply करोगे ठीक है जब हम उसको किसी battery असल से connect करेंगे जब उसमें field apply होगी तब क्या होगा स्क्रीन पे आ रहा है आपके हाँ चलिए तो देखो net flow first condition apply नहीं हो रहा बट second मैंने यहाप पॉइंट लिखा है देखो force experienced in the presence of electric field sorry force experienced in the presence of electric field ठीक है तो force experience कितना force experience होगा देखो charge क्या है electron f is equals to यहाँ पर लिए सकते है f is equals to q into e होता है ठीक है यहाँ पर charge क्या है electron हम इसे ले सकते है minus e into यह तो हो गया force दूसरा case कौन सा है force हो अगर force लगेगा तो charge accelerate करेगा तो acceleration कितना हुआ acceleration due to this force is given by अब देखो acceleration का formula क्या होता है f is equals to m into a होता है यहाँ से हम a निकाल लेते है तो a is equals to f upon m a is equals to f upon m अचा force हमने कितना निकाला minus e capital e field बाला divided by m यहाँ पर m क्या है m is the mass of electron m is the mass of electron चलिए अब electron accelerate कर रहे हैं अब एक electron तो है नहीं किसी भी conductor में बहुत सारे हैं बहुत ही ज्यादा सारे हैं अब जैसे मानों कि वह यह कमरा है और एक कमरा में एक कमरे में अगर कई सारे लोग हैं और गलती से खुंखार जर्मन चैपट को छोड़ दिया जाए तो क्या होगा है ना तो सारे के सारी जो बॉड़ी होंगी वो सब रेंडम ली मोशन करेंगी उसी तरीके से यहाँ पर देखो इतने सारा आपने फिल्ड अपलाई करी फोर इलेक्टरों को लाइड करें और विसी बात है जरा सा मुमेंट करेंगे टकरा जाएंगे तो इनीशल ही मान लेते हैं यहाँ पर हम कंसीडर कर लेते हैं इनीशल वेलोसिटी को यू और फाइनल वेलोसिटी को वी और फॉस्स्ट एक्वेशन आप मूशन यूज़ करेंगे तो इस इसाब से हमारी एक्वेशन क्या बनीगी देखो फर्स एलेक्टरों के लिए वी वन वेक्टर इस इकॉल टू यू वेक्टर प्लस यू प्लस एटी होता है तो एवन और टी टाइम की जगे हाँ पर हम रिलाक्सेशन टाइम लेंगे टाउ ठीक है टाउ वन अच्छा इसी तरीके से हम लिख्टर प्लस एटाउ एक्टर प्लस एटाउ टाउ टू तो यह है अच्छा इसी तरीके से हम लाष्ट स्कतution लें नें एलेक्टरों से उसके final velocity निकाल दी, final velocity निकालने का motive था, हमें average velocity निकालने थी, for n electrons, ठीक है, देखो small n और capital n में मैं शुरू से आप लोग को बताते जा रहा हूँ, small n और capital n के बारे में difference, इसका ध्यान रहा है, इसमें confused नहीं होना, small n और capital n, ठीक है, चलिए, अब average velocity को हम यहाँ पे denote करेंग vd से, अभी मैं आपको बता हूँगा, vd क्या होता है, basically, it's a drift velocity, ठीक है, अब यह उसको आगे लिखेंगे भी, तो vd कितना होगा, देखो, अब यह सारे sum, इनका sum होगा, और divided by total number n, तो v1 vector, plus v2 vector, plus कहां तक, plus vn vector, whole divided by n, whole divided by n, चलिए, अब v1, v2 की value यहाँ से उठा के, इसमें put करते हैं, तो यह कितना आएगा, देखो, v1 की जेगन कहां लिख सकते हैं, देखो, u1, u1 vector, plus a tau 1, plus u2 vector, plus a tau 2, plus dot dot dot, plus un vector, plus a tau n, whole divided by n, तो हमारा ऐसी रहेगा, whole divided by n, चलिए, अब यहाँ से एक काम करते हैं, u1 vector, plus u2 vector, plus dot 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 dot, plus un vector को एक तरफ लिख लेते हैं, ठीक है, इसको divide कर लेते हैं, अलग से, divided by n, और, दूसरी तरफ हम क्या लिख लेंगे, a tau 1, plus a tau 2, plus a tau n, whole divided by n, यह बात समझ में ही क्या किया हमने, हमने separate कर लिए, ठीक है, u और a tau को separate कर लिया, separate करने का फाइदा क्या मिला दिको हमें, यहाँ से हम लिख सकते हैं, इसको, अब देखो, u1 plus u2 plus un, हमने average initial velocity निकाला था, यह आया था हमारा 0, प्लस, अब देखो, a कॉमा ने लेते हैं, बचा क्या bracket में, tau 1 plus tau 2 plus dot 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 dot, plus tau n, whole divided by, sorry, यह, हाँ, tau 1 plus tau 2 plus tau n, whole divided by n, यह बचा हमारे पास, ठीक है, तो last में expression क्या आया हमारा, तो यह आया, vd is equal to, अब देखो, a का acceleration हमने याद करो, अभी अभी acceleration उपर निकाला था, minus के e, e upon m, तो a की जागे हम वो put कर सकते हैं, minus e, e upon m, और tau 1 plus tau 2 plus tau 1, अब divided by n की जागे हम लिख देंगे, tau, e is a vector quantity, ठीक है, तो यह हमारा part बन गया, drift velocity का expression, यहाँ पे हम mention भी कर देंगे, where, यहाँ पे हम mention कर देते हैं, where, tau is equal to tau 1 plus tau 2 plus dot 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 plus tau n, whole divided by n, which is called average relaxation time, अब देखो, average relaxation time क्या हुआ, it is a basically average time, जो between two collision के बीच में elapse होता है, ठीक है, average, अशको आप लेख भी सकते हो है, average relaxation time is that time, that elapse between two successive collision, ठीक है, basically conductors के लिए यह 10 की power minus 14 second होता है, for conductors, ठीक है, तो यह drift velocity का हमारा expression निकला है, right, तो यहाँ से हम drift velocity को define भी कर सकते हैं, देखो, यहाँ से हम drift velocity को define भी कर सकते हैं, drift velocity, या आप notes में लिखने के लिए इसको आप लिख सकते हो, drift velocity, क्या होती डिफ लोशिटी, it, sorry, it is an average velocity, velocity, it is an average velocity, क्या लिए लिखा, it is an average velocity gained by an electron, it is an average velocity gained by an electron, या gained by an free, by a free electron, free electron of a conductor, ठीक है, in opposite direction, in opposite direction, तो यह हमारा drift velocity का expression था, और last में उसकी definition, clear है, फिर्स टॉपिक है हमारा current density, देखो current density क्या होता है, आपके screen पर मैंने लिखा हुआ है, it is defined as amount of charge, देखो यह लिखा हुआ ना हमारे पास, it is defined as the amount of charge flowing per second through a unit area, क्या आपाते हैं, एक डबल आई आगया है, इसको single कर लेते हैं, this is a unit area, ठीक है, amount of charge flowing per second through a unit area, held normal to the direction of the flow of charge, normal to the direction of flow of charge at that point, जैसे मान लेते हैं, एक surface लेते हैं यहाँ पे, यह हमारा figure हो गया, इस तरीके से, यह हमारे cross section है, ठीक है, यह हमारा एक cross section है, इसको लेते हैं a, area of cross section इसका a है, और current flow कर रहा है इस direction में, current हमारा जो flow कर रहा है, वो कर रहा है इस direction में, इस तरीके से, यह, ठीक है, this is the flow of current, इस case में, अब देखो, amount of charge flowing per second through a unit area held normal to the direction of the force, now this current, जो current की direction, it is normal to the plane, यह current की direction हमारी, it is normal to the plane, तो इस case में, हमारा, जो current density का formula आएगा, वो क्या आएगा, amount of charge, देखो current density को denote करते हैं, जे से, तो j is equal to i by a, यह हो गया current density, यह हो गया current density का formula, amount of charge flowing per second through a unit area held normal to the direction of the flow of charge, उसके normally जो हमारा आएगा, यह क्या है, यह current density क्या देरा, it is a magnitude of the current density, जो formula लिखा है, क्या है, magnitude of the current density, किसी भी point पे हम magnitude कैसे निकाल सकते हैं, current density का, j is equal to i by a, लेकिन जरूरी तो नहीं है, कि हर case में current जो होगा, वो area के normally होगा, ठीक है, it is not compulsory, that हर case में जो area current होगा, वो normal होगा, ऐसे case में क्या करेंगे, मान लेते हैं, दूसरे case में हम ले लेते, current का direction, यह ले लेते हैं, दूसरे case में, यह हमारा current का direction यही है, पहले area बना लेते हैं, area हमारा कुछ, इस type का होगा, मान लेते हैं, किसी angle पे, this is the area, clear है, आप देखो, अब इस case में क्या होगा, current तो straight flow कर रहा है, but, area जो है, एक angle पे act कर रहा है, अब इस case में, जब area एक angle पे act कर रहा है, तो वो angle हम मान लेते हैं, theta, उस angle को हम theta मान लेते हैं, ठीक है, मान लेते हैं, यह जो इसका area है, यह देखो, इसका area इस तरफ है, और बीच में जो angle बन रहा है, that is, theta, this angle is, sorry, यह angle हमारा बन रहा है, theta, अब ऐसे case में, current density का magnitude कैसे निकालेंगे, कोई फरक नहीं आएगा, बस आपको करना है, अगर physics में कोई भी चीज किसी angle पे act करती है, तो उसके दो component टूटते है, normal component और perpendicular component और parallel component आप उसे के दो component break करिए, ठीक है, break component अगर हम break करेंगे, तो देखो क्या होगा, एक component हमारा बनेगा, ये वाला, एक component हमारा ये हो गया, और एक component हमारा ये हो गया, अब देखते हैं, कौन सा component effective है, according to the definition, the direction of the current will be normal, ठीक है, flow of charge के normal होगा, एरिया का, तो एरिया के normal flow of charge के along direction जा रहा है, हमारा ये उपर वाला, तो इसको हम लिख लेते हैं, ये हो गया हमारा, एक हो गया, मान लेते हैं, ये area है, ठीक है, तो ये हो जाएगा, ए साइन थीटा, और ये हो जाएगा, ए कॉस थीटा, नाव साइन थीटा, effective नहीं है, कॉस थीटा यहाँ पर हम लेंगे, तो ये हमारे current density, जे का जो formula बनेगा, जे इस इक्वल्स टू, एक की जगे बस एक कॉस थीटा आ जाएगा, ठीक है, एक की जगे एक कॉस थीटा जाएगा, इसमें ऐसा हमने क्यों करा, हमने along the current, direction of current वाला component इसले लिया है, क्योंकि ये जो area है, वो एक angle पर act कर रहा है, it is not perpendicular to the current, ठीक है, अगर area current के perpendicular होता, area of procession जैसे यहाँ परस्ट वा current, अच्छा, इसको हम further लिख सकते हैं, देखो, इसको हम J is equal to I by A कॉस थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, I is equal to J A कॉस थीटा, ठीक है, और ये क्या हो गया देखो, A B कॉस थीटा, याद करो vector में A vector, ठीक है, dot B vector क्या होता था, A B कॉस थीटा, तो ये वाला part हम use करेंगे, A vector dot B vector is equal to A B कॉस थीटा, तो यहाँ पे J A कॉस थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, J vector dot A vector, तो ये part B आपका important है, ठीक है, इसको याद रखना है, ये हो गया हमारा current density के बारे में, ठीक है, अच्छा, SI unit की बात करें, इसमें, SI unit हम यहाँ से निकाल सकते हैं, I by A, SI unit अगर आप निका सकते हो, SI unit कैसे होगी, आपकी यहाँ पे current का ampere और area का per meter, area per meter square, और dimension में निकाल सकते हैं, dimension क्या होगा, यहीं पे अगर हम dimension की बात करना चाहें, तो current का dimension देखो, और area का dimension current होगया, ampere और area का dimension L square, तो AL square, ठीक है, sorry, AL minus 2 होएगा, नीचे area, ठीक है, denominator में है, उपर जाएगा, पावर माइनस में, तो AL minus 2, और SI unit, ampere per meter square, ठीक है, तो यह है हमारा बिटा current density के बारे में, अब current density के बारे में, एक relation हमें और पढ़ना होगा, electron mobility, देखो, किसी भी material की जो conductivity होती है, वो उसके mobile charge carriers के थ्रू होती है, ठीक है, mobility का मतलब ही क्या, देखो, flow, fullness, तो यहाँ पर जैसे हम ले ले, किसी भी conductor में, electrons होते हैं, metals में, ठीक है, किसी भी metal में, कौन होते हैं, electrons होते हैं, यह देखिए, like electrons in the metal, या positive और negative ions होते हैं, electrolytes में, जो उसके conductivity का कहराण होते हैं, या फिर semiconductor, आप last chapter पढ़ोगे, वहाँ पर electrons और holes होते हैं, semiconductor में, तो इसी तरीके से हर conductivity की, जो होती material की, वो किसी ना किसी mobile charger पर, अपने mobile chargers पर depend होती है, तो यहाँ पर mobility को कैसे define करेंगे, it is defined as drift velocity acquired by it in a unit electric field, drift velocity, देखो, यह लिखा है हमारा, drift velocity acquired by it in unit electric field, drift velocity, याद करो, drift velocity अभी हमने पिछली lecture में पढ़ा है, drift velocity क्या होता है, vd, drift velocity क्या होता है, देखो, vd, so electron mobility defined drift velocity acquired by it in unit electric field, तो vd upon e, इसको हम mu से denote करते हैं, mu is equals to vd upon e, यह हो गया हमारा electron mobility का relation, mu is equals to vd upon e, अब तो यह दो topic हमें पढ़ने थे, इसके साब से, अब हम main अपना start करने वाले relations, ठीक है, इन सब के बीच में क्या relations होते हैं, यह start करने वाले, आप pause करके वीडियो को, आप notes भी बना सकते हो, मैं typing में आपको दे भी रहा हूं notes, ठीक है, अब सबसे पहला हमारा है, relation between current and drift velocity, अब देखो velocity, drift velocity और current के बीच में हमें relations निकालने, अब यह relations कैसे drive होंगे देखो, एकाद relation नहीं होता, कोई भी किसी से भी हम relate कर सकते हैं, numerical में किसी भी चीज की जरूत पर सकती है, तो उसको ध्यान से समझेगा, एक conductor लेते हैं, ठीक है, ध्यान से एक conductor लेते हैं, हम पहला देखो, अब पहला टोपी क्या पढ़ने वाले, relation between current and drift velocity, current and velocity मैं आपको बता दू, current मतलब, I and drift velocity मतलब VD, इसके बीच का relation यह बहुत important है, यह part आपका बहुत important है, ठीक है, यह कई numerical में, short numerical में use होगा, I and VD, चलिए, I and VD, इसका relation पढ़ने जारे, relation between current and drift velocity, सबसे पहले तो ह हमें conductor बनाते हैं, ठीक है, एक conductor ले लेते हैं, यह हमारा conductor है, इधाहां से लेके, यहां तक, ठीक है, इस conductor थोड़ा बढ़ा हो गया, छोटा ले ले लेते हैं, यह हो गया हमारा conductor, फिगर साथ साथ बनाते रहीएगा, आपको भी पाइदा मिलेगा इसको, फिगर समझने का, इसलिए मैंने पहले से नहीं बनाया है, ताकि आप फिगर को समझ सको, हम क्या करने जा रहे हैं, ठीक है, यह हो गया हमारा फिगर, एक conductor हमने ले लिया, अब this is the positive terminal, this is negative, बताव यहां से positive, यह negative, अब क्या करेंगे देखो, हमें क्या करना है, इस conductor में, हमें क्या करना है, एक small element लेना है, वही हम पूरे conductor करने हैं, हमें small element consider कर रहे हैं, मान लेते हैं, यह small element हो गया हमारा DL, ठीक है, अब इस DL element से electrons जो हैं, वह flow कर रहे होंगे, इस DL element से हमारे electron मान लिजे, इस direction में flow कर रहे है, conventional direction current के according opposite direction में, ठीक है, यह हमारी क्या कर रहे है, electrons flow अरे है, clear, electric field की direction ले लिजे, electric field की direction इस तरफ है, this is the direction of electric field, ठीक है, applied potential के according, this is direction of electric field, direction of electrons हो गया, अब सबसे पहले number of electrons per unit volume, देखो, दो चीजों के बीच का difference आपको समझना है, एक N और एक capital N, मैं आपको बता दू, capital N जो होता है, that is number of electron, और small n हम जो consider करेंगे, it is number of electrons per unit volume, इन दो प्रीजों का difference समझना है, क्योंकि यह बहुत ही, बच्चे, यहाँ गन्फ्यूज होते हैं, कि capital N क्या है, और small n क्या है, और इसको हम या फिर electron density भी कहते हैं, electron density भी कहते हैं, तो यहाँ से हमारा small n कितना होगा, number of electrons per unit volume मतलब n upon b, हमने तो यहाँ पे small element लिया है, कि volume क्या होता है, volume क्या होता है, area into length, यह maths में पढ़ा होगा आपने, volume होता है area into length, तो यहाँ पे volume के part में इसको use करेंगे, तो हम इस part से क्या लिख सकते हैं, यहाँ से लिख सकते हैं, dn is equal to ndv, और n into dv, अब देखो volume होता है a into l, तो dv क्या होगा, small volume क्या होगा, area into small element dl, देखो यहाँ से लिखा है, मैंने area into length volume is equal to area into length होता है small volume क्या होगा area into dl small element clear अच्छा ये तो हो गया हमारा dn का part clear अब दूसरे part में हमें क्या करना है देखिए दूसरे part में क्या consider करना है पहले आपने dn तो निकाल लिया ठीक है अब यहां लिखो amount of amount of charge crossing the element dl यह जितना dl part हमने लिया है या element of a conductor ले लो crossing the element of conductor जो part हमने consider किया है कितना amount of charge cross कर रहा है dq small charge क्योंकि complete charge क्यों होता हमने small charge क्या ले लिया dq अब dq charge small charge कैसे निकालेंगे देखो formula हमारे पास q is equal to n into e quantization of charge में हमने पढ़ा था q is equal to n into e यहां पे dq क्या होगा dn into e clear है अब देखो dn का part अभी आपने निकाल रखा है nadl तो यहां लिख लेंगे nadl into e यहां से इस वाले part का dn का part हम यहां use करेंगे तो nadl into e जिसको हम लिख सकते हैं dq is equals to nadl ठीक है इस part को याद रखो dq small amount of charge निकाल लिया अब charge निकालने के बाद सीधिस दे current निकाल लो now current is अचा current का formula क्या होता है i is equal to dq by dt ठीक है i is equal to dq by dt तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं और i is equals to neadl by dt और यहां से हम क्या लिख सकते हैं और we can write current i is equals to neadl by dt अब याद रखो dl by dt क्या होता है drift velocity vd dl by dt क्या होता है drift velocity vd तो i is equals to neavd यह सबसे बहुत important relation है current और drift velocity का यह i for current and vd for drift velocity तो यह हमारा पहला relation निकला है current और drift velocity का i is equals to neavd clear है यहां पर देखो हमने इसको तीन पार्ट में करा है मैं आपको शुरू से बता दूँ सबसे पहले हमने dn निकाला ठीक है सबसे पहले हमने क्या किया जो उतने से छोटे से element में छोटे से element में कितने number of electrons flow कर रहे हैं हमने वो निकाला dn उसके बाद amount of charge वहां पर उस current flow करने का रहे हैं चार्ज कितना है dq और उसके बाद उसको current के फॉर्मले में पूट कर दी i is equals to dq by dt चलिए अगले relation की बात करते हैं next relation है हमारा next relation की बात करते हैं एक मटट सॉरी हाँ next relation करेंगे हम current और electron mobility का relation between current and electron mobility ठीक है तो यह हमारी next heading होगई relation between current and electron mobility अब देखो current i electron mobility mu current किस से हम डिनोट करते हैं i से और electron mobility mu से i और mu के बीच में current चाहिए अच्छा electron mobility अभी अभी उन्हें पढ़ा है electron mobility mu क्या होता है electron mobility mu होता है drift velocity per unit electric field vd upon e ठीक है और vd का relation अभी अभी यहां से हम लिख सकते हैं vd का relation देखो vd क्या होगा यहां से mu into e vd क्या होगा mu into e अब इसको ऐसे रिखो mu into e ठीक है अब हमने देखो अभी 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 हमने करें यहां पर relation पढ़ा है just अभी अभी पढ़ा है current और drift velocity का ठीक है हम यहां पर use करेंगे from relation of i and vd i is equals to neavd होता है i is equals to neavd होता है तो vd की जगे हम क्या put कर सकते हैं mu e यहां पर put कर सकते हैं तो हमारा relation निकलेगा और we can write i is equals to neavd और vd की जगे mu into e यह हमारा दूसरा formula बन गया जो काम आएगा numericals में जहां पर electron mobility और current गिवन हो instead of drift velocity और current घ्यान रहे यह वहां पर काम आएगा directly आपर relation यूज़ कर सकते हो i is equals to nea mu e clear है चलिए next relation की बात करते है next relation next relation हमारा drift velocity और current density का होगा next current density and drift velocity यह है हमारा next relation ठीक है that is relation between current density and drift velocity किसे डिनोट करते हैं current density हमारी डिनोट करते हैं J से और drift velocity को VD से अब J और VD के बीच का रिष्टा निकालना है यह रिष्टा निकालने रिष्टा धूरने वाली बात बड़ी भैंकर है इसको ध्यान से समझेगा क्योंकि निमेरिकल्स में कौन सा पार्ट कहां पर यूज हो जाएगा डिरेक्ट आपको खुद नहीं बतल लएगा बहुत छोटे छोटे निमेरिकल्स आते हैं बस आपको आपको ध्यान रखना बढ़़ेंगे क्यों कि निकल लो तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं यहां इसको मानलो वन इसको मानलो तू आपको दिखाना पड़ेगा पुर्पर ली आपको कैसे कर रहे हो तो फो 1 and 2 from 1 and 2 आप क्या लिख सकते हो यहाँ पे J is equals to I की जगे N E A V D whole divided by A ठीक है इसको हम ऐसे लिख सकते है I is equals to N E A V D whole divided by A तो A से A कट जाएगा तो यहाँ से हमारा जो रिष्टा निकला है current density का that is J is equals to N E V D this is the relation between current density and drift velocity I hope आपको सई से समझ में आ रहा होगा वीडियो पॉस करके आप नोट करते रहिए हम आगे चलते हैं relation between current density और drift velocity हो चुका है अगला relation चलो इसको हैं से copy मार देते हैं तो यह हो जाएगा हमारा एक मिनट चलिए करेंट डेंसिटी एंड मास के बीच में रिलेशन पढ़ेंगे रिलेशन बढ़ेंग है करेंट डेंसिटी रिलेशन बढ़ेंगे बीच में लेशन निकालते हैं यहाँ पे drift velocity का proper formula यूज़ करेंगे पहले तो relation कैसे निकालेंगे current density j is equal to अब देखो current density j is equal to क्या होता है i upon a ठीक है यह तो आप सब को पता है और यहाँ से j is equal to i upon a से हमने अभी अभी derive किया j is equal to nevd ठीक है अभी पहले पिछली बार हम देखे j is equal to i upon a यूज़ किया था अब हम इसको यूज़ करेंगे j is equal to nevd इसको मान लेते हैं first equation clear है दूसरी तरफ क्या यूज़ करेंगे देखो दूसरी तरफ आप देखो mass को लाना है और mass को और कैसे लग सकते हैं common relation डूडो mass को और कैसे लगते हैं vd is equal to इसको यहां पर यूज़ करेंगे vd is equal to ee upon m into tau ऐसा क्यों कर रहे हैं common relation निकल गया हमारा vd हमें निकालना है relation between j and m ठीक है तो j का relation vd से होता है drift velocity से drift velocity का relation mass से होता है इसको equation number 2 मान लेते हैं इनको लोगो compare करते है from 1 and 2 हम इनको compare करेंगे from 1 and 2 तो students यहां पर क्या हो जाएगा हम रखेंगे j is equals to n e और vd की जाएगे क्या रखेंगे ee upon m into tau clear है तो यहां से हम relation कैसे निकाल सकते हैं आप देखो यहां से हमारा relation कैसे निकलेगा n e square e into e e square e upon m into tau यह हो गया current density और mass के बीच का relation यह हो गया current density और mass के बीच का relation ठीक है तो यह था relation between current density and mass अब वो है resistivity, resistance, conductivity, conductance हाँ चारों topic मैंने इसलिए एक साथ लिखे हैं क्योंकि इनका relation इनके बारे में और इनसे क्या derive होगा last में वो समझना है हमें ठीक है और हो सकता है कि resistivity और conductivity आपस में कुछ relate करते हो वो भी हमें समझना है और resistance and conductance आपस में relate करते हैं वो भी हमें समझना है ठीक है तो start करते हैं सबसे पहले resistance और resistivity देखो resistance कुछ इस तरीके का दिखता है जो अगर आप reality में electrical component हो electrical resistance तो कुछ इस तरीके का दिखेगा जिसमें ये जो color है ये अलग-अलग color दिख रहे हैं ये भी कुछ ना कुछ signify करते हैं जो हम आगे lecture 6 में पढ़ेंगे color code ठीक है resistivity क्या होता है ये class 10 में आप लोग एक बार पढ़ चुके हो already आपको याद होगा r is equals to rho l by a calculate करा था हमने class 10 में ये क्या था factors on which resistance depend length के directly proportional area के inversely proportional तो यहाँ पे जो ये rho था this was resistivity ये जो rho था ये था हमारा resistivity ठीक है चलो अब start करते हैं सबसे पहले देखो topic को separately पढ़ाने से better है मैंने क्या किया है इसको दोनों को differentiate के form में लिख दिया है इससे फाइदा क्या मिलेगा आपको कि resistance और resistivity के बारे में भी सौझ में आ जाएगा plus differentiate भी सौझ में आ जाएगा एक ही बार में जिसे कहते हैं एक पंत दो काज अब देखो resistance resistance आपको मैंने अल्यडी बता दिया है कि resistance कुछ इस तरही का दिखता है color code हम बादने पढ़ेंगे सबसे पहले resistance होता क्या है it is the property of an object क्या होता है it is the property of an object ठीक है किसी भी object की property resistance है resistivity क्या होता है it is the property of material ठीक है अब formula पर आते हैं देखो resistance resistance का formula simply आपने v is equal to ir पढ़ा है तो यहां से r is equal to v by i हमारा यह एक formula है जो अल्यडी आपको पता है ठीक है ohm's law से पढ़ते वे आ रहे है दूसरा जो हमने पढ़ा था factors के basis पे दूसरा formula था r is equal to rho l by a ठीक है यह दो तो basic main formula थे लेकिन इनके अलावा भी अभी इसी lecture के last part में हम derive करेंगे number density और दूसरे चीजों के terms में तो वो formula भी मैं आपको बतायता हूँ resistance का एक formula और होता है ठीक है equal to ml by n e square tau into a ध्यान रखना यह formula अभी मैंने लिख दिया है बट हम इसको derive करेंगे last में derived at last ठीक है अभी इसी lecture के last में derive करेंगे यह important है जो अभी यहाँ पे use होगा यह तो basic tenth वाले formula थे यह जो थे this you have studied in class tenth अब यह वाले formula है अब देखो यह हमारे length, area, average relaxation, time, number, density, electron इन चीजो पर depend करता है यह कैसे depend करता है कहां से निकला यह हम बात करेंगे last lecture में ठीक है same अगर हम इसहाँ पे देखे ठीक है resistivity के formula में resistivity का formula भी आपको बहुत अच्छी तरीके से आता है rho is equals to r into a by l यहां पे हम already लिख चुके हैं यहीं से निकला है देखो rho है, एक area को अधर ले जाओ, r into a और l नीचे आ जाएगा तो यहां से resistivity का एक formula जो हम already पढ़ चुके है ठीक है, दूसरा formula अच्छा, यहां पे हम यह भी लिख सकते है r क्या होता है v is equals to ir होता है तो r is equals to v by i तो v by i को r की जागे यूश कर लेगे तो यह formula ऐसे बन जाएगा कैसे बन जाएगा, v by i into a by l देखो यह सब vary हमें तब काम आएगा जब हमें numerical में मान लो की r ना दे के हमें v or i given हो आप separately निकालोगे उसके better यहां पे direct भी put कर सकते हो ठीक है, it's not a big deal लेकिन इस formula के अलावा अब जो next formula है हमारा जैसे हमने यह निकाला था इस तरीके से सेम हमारा resistivity का भी formula आएगा और वो आएगा हमारा resistivity का rho is equals to m by n e square tau दोनों में क्या difference आ रहा है दोनों में क्या difference आ रहा है l by a extra है याद रखने का simple तरीका resistance वाले case में l by a जुड जाएगा बाकी formula पूरा का पूरा वही है clear है? चलिए आगे बढ़ते है resistance की ऐसा unit बहुत सब बच्चे बच्चे को पता है ohm class 10 में पढ़ते आ रहे हो सारे resistance को हम लिखते भी ohm में है resistivity क्या होता है? ठीक है? देखो resistivity होता है resistance per unit length ठीक है? तो यहाँ पे इसकी जो SI unit हो जाएगी इसे मैं थोड़ा यहाँ लिख रहा हूँ इसकी जो SI unit जाएगी वो जाएगी ohm meter यहाँ पे अभी हमने main property of an object ही बताया था बट इसको हम इस तरीके से भी define कर सकते है resistance per unit length मतलब देखो resistivity होता क्या है? कोई भी conductor है कोई भी conductor है इसके एक unit length में एक unit length में वन unit length में कितना resistance है? वन unit length में कितना resistance है? वही उसकी resistivity होती है ठीक है? और nature दोनों का ही scalar दोनों का ही nature scalar होता है resistance भी और resistivity भी ठीक है? चलिए आगे बढ़ते हैं factors on which they depend क्या-क्या factors है जिन पर ये depend होते हैं? अच्छा पीछे का ही differentiate proper चल रहा है ये ठीक है? ये जो differentiate है देखो इस side left side हमारा resistance है right side resistivity है तो यहाँ पर left side वाला हमारा जो है ये resistance का part है और right side वाला resistivity ठीक है? चलो first factor देखते है directly proportional to length obviously सी बात है भई हमने पढ़ा हुआ है R is directly proportional to L next inversely proportional to area R is inversely proportional to area ये भी देखो 10 वाला part है ठीक है? ये पहला factor था ये दूसरा factor है तीसरा temperature temperature बहुत important role play करता है it's a very important factor इसी की वज़े से हमारा जो next lecture आएगा ठीक है? lecture number 3 5th lecture जो आएगा वो पूरा इसी के base पे होका temperature dependency ठीक है? वो बहुत important है इसका पूरा हम देखेंगे की alloys में, metals में, conductor में semiconductor में, semiconductor में क्या-क्या role play खरता है temperature last आता है nature of the material ठीक है? resistance nature of the material पे भी depend करता है so it depends on shape and size देखो obvious इसी बात है अगर length और area पे depend कर रहा है तो इसी के conclusion में हम लिख सकते हैं कि वो shape और size पे depend करता है मानलो ये एक object है इसको मैंने खीच के इसका length बढ़ा दिया है तो इसका resistance vary करेगा ठीक है? length बढ़ गई तो resistance बढ़ जाएगा length की जगे मैंने इसका area बढ़ा दिया ठीक है? तो area की inversely proportional होता है और area की अगर inversely proportional होता है तो यहाँ पे हमारा इसका resistance घट जाएगा ठीक है? तो shape और size पे depend करता है और obvious इसी बात है अगर shape और size पे depend कर रहा है तो hammering से ठीक है और molding से hammering से molding से उसका resistance change हो सकता है किसी भी object का resistivity की बात करते है resistivity की बात करते हैं यह सीथे सीथे nature of material पे depend होती है resistivity उसके material के nature पे depend होती है दूसरा temperature पे depend होती है उसका length और area से कोई फरक नहीं पड़ता length कितरा भी increase करतो पर unit length का ही जो resistance होगा वही resistivity होगी अभी अभी बताया था मैंने आपको तो उसके length area से depend नहीं करता है यह देखो लिखा भी है it is independent of lna यानि की length and area length and area पे depend नहीं करता है ठीक है on changing the shape and size अब जब भी length and area पे depend नहीं कर रहा है तो आप उसको काटो, stretch करो, add करो, subtract करो वो change नहीं होगा resistivity change नहीं होगी ठीक है तो these are the factors on which the resistance and resistivity depends आगे बढ़ते है अच्छा आप भी सबसे पहले patient मैं आपको बताया था कुछ relation हो सकता है resistance का, conductance का, resistivity का conductivity का आगया ठीक है इसे करते हैं, देखो, सबसे पहले इसको मैंने उसी sequence में रखा है जिस sequence में हम पढ़ते आ रहे हैं आप ये check करो left side में resistance है right side में resistivity है है ना? ध्यान रखना उसी के basis पे left side में resistance था हमारा और right side में resistivity ठीक है? उसी के नीचे माने लिखा है conductance यानि कि resistance पे directly depend होता है conductance अच्छा, directly depend in the sense कि उसका relation होता है resistance है, conductance का कैसा relation होता है? it is the reciprocal of resistance reciprocal of resistance denote किस से करते हैं? capital G से तो यहाँ पेमलिक सकते हैं G is inversely proportional to R लिख सकते हैं G inversely proportional to R यह तो inversely proportional हो गया हम बात कर रहे हैं reciprocal की तो आप इसको ऐसे लिख लो इसमें हम लिख सकते हैं G is equal to 1 by R ठीक है? चलिए formula क्या हो गया? G is equal to 1 by R अब देखो इस formula से काफी सारे formula निकाले जा सकते हैं जितने भी R के formula हो यहाँ पुट कर दो G का भी formula बन जाएगा जैसे अब ही पीछे हमने R का formula क्या पढ़ा था? R का formula हमने पढ़ा था? चलो इसी को use कर लेते हैं rho L by A को G is equal to A by rho L एक formula यह भी बन गया ठीक है? और R के जो दूसरे formula पढ़े हैं उसको भी पूट कर सकते हैं according to the need of the question clear? एसा unit अब देखो conductance का case में जो resistance की unit होगी उसी को inverse कर देते है resistance की unit हमारी क्या होती है? ohm तो यह क्या हो जाएगी? per ohm per ohm को हम moh और Simon भी कहते हैं ठीक है? per ohm को moh और Simon भी कहते हैं same चीज़ आजाते है conductivity की case में चलो conductivity वाला भी देख लेते है conductivity resistivity के नीचे लखनी दिखिए इसका मतलब it is reciprocal of resistivity हम same line में लिख रहे हैं अगर आप copy में note करोगे आप same page में note करोगे तो same line में आऊगे उससे यह याद रहेगा कि conductivity, resistivity का reciprocal है और conductance, resistance का reciprocal है reciprocal of resistivity तो यहाँ से formula क्या बन गया सिग्मा इसको denote करते हैं सिग्मा से तो sigma is equals to 1 by rho एक formula तो हमारा सीधा-सीधा यह बन गया sigma is equals to 1 by rho अचा, rho का formula जो भी है उसको put कर सकते हैं अचा, अब rho का formula एक तो यही आगे r into a by l दूसरा अगर rho का formula आप निकालना चाहो तो हम यह भी निकाल सकते हैं हमने rho का formula क्या निकाला है m by n e square tau इस formula को यूज करते हैं ठीक है तो यहाँ से यह क्या हो गया sigma is equal to 1 by ठीक है, rho की जगे m by n e square tau तो और यह बन जाएगा sigma is equal to n e square tau by m मतलब according to the need आप formula को replace कर सकते हो जहाँ पर जिसकी जरुवत है ठीक है SI unit SI unit वहाँ पर होती है ohm meter resistivity की यहाँ क्या हो जाएगी per ohm per meter ठीक है और per ohm को हम बोलते है mo ठीक है तो यहाँ पर इसी का formula क्या बन जाएगा mo meter और simon meter दोनों की SI unit दोनों का formula दोनों का relation तीनों चीज clear है I hope अच्छा factors दोनों के same है जो resistance के factors थे वही conductance के होंगे जो resistivity के factors थे वही conductivity गे इसलिए मैंने आपको दोनों लिख दिया यह change होता है यह change नहीं होता है यह पुरा मैंने clearly लिख दिया तो यह था हमारा lecture number 3 में resistance और resistivity के बारे में अच्छा इसमें एक relation जो क्योंकि हाला कि मैंने यह relation आपको already यहाँ पर use किया है यह rho वाला और sigma वाला ठीक है और capital R वाला तो इस relation को derive करना सीखना है क्योंकि यह relation कहां से आया in terms of electron density that is n and average relaxation time that is down ठीक है electron density with a number density and an average decision time उसके term में हम resistivity निकालने जा रहे हैं चलो सबसे पहले देखो आपके पास एक formula होता है R is equal to rho L by A इसको मान लेते हैं first equation ठीक है एक तो हम यह relation use करेंगे दूसरा एक formula और होता है हमारे पास E is equal to V by L आपने पीछे पढ़ा होगा तो यहां से हम लिख सकते हैं और V is equal to E L इससे याद रखना है इस relation को हम एक simple से formula में use करेंगे और हमारा answer निकल जाएगा simple सा formula कौन सा है using ohms law ohms law क्या होता है V is equal to I R क्या हम यहां से V is equal to I R से R देखो हमें निकालना क्या resistance तो हम यहां से resistance R is equal to क्या लिख सकते हैं V by I अब इस relation में इसको यूज़ करो V की जगे क्या लिख सकते हैं E L तो यह हो जाएगा हमारा ठीक है V की जगे हम use करेंगे E L तो यहां से हम लिख सकते हैं E L by I ठीक है अब यहां पर एक चीज़ और use करेंगे using I is equals to N E A V D I hope यह आपको याद होगा I is equals to N E A V D कैसे आया है यह relation between current and drift velocity यह पिछले lecture में हमने कर रखा है relation between current and drift velocity V D क्या होता है V D is drift velocity V D क्या है drift velocity तो यह हम relation use कर रहे है I is equals to N E A V D current और drift velocity के बीच का relation तो इस हिसाब से अब हमें क्या करना चाहिए देखो I की value यहां पर use कर लो तो यह क्या बन गया R is equal to E L divided by I की जगे N E A V D ठीक है अब यहां पर drift velocity का expression यूज कर लेते है यहां पर लिख लो using V D is equals to N E अच्छा V D का drift velocity का एक अपना expression है V D velocity का क्या होता है SORRY N E नहीं होगा E E by M into tau V D is equals to E E by M into tau drift velocity का expression जो अबने derive किया था वो निकाले वो use करेंगे तो यह बन जाएगा हमारा R is equal to E L divided by N E A और V D की जगे E E by M into tau तो यह हो गया हमारा R is equal to अब देखो E E cancel और small into small E square यह M denominator में है यह उपर चला जाएगा तो यह जाएगा हमारा M L upon N E into E E square tau into A एक formula तो यह बन गया अब आपको याद होगा अभी हमने दो slide पहले देखो R is equal to M L by N E square tau into A दो slide पहले हमने इसको use करा है आप check करो यह देखो R is equal to M L by N E square tau into A तो यह कहां से use करा है यह हमने derive कर लिया दूसरी चीज जैसे resistance का निकाला है बढ़ हम main बात कर रहे है resistivity की हम main किस की बात कर रहे है resistivity की तो resistivity का निकालने के लिए क्या करेंगे हम अब इसी को equation number 1 में पूट कर देंगे from equation 1 from equation 1 R का formula क्या है R is equal to rho L by A और R की जगे हम यह put कर देंगे यहाँ पे ठीक है यह put करेंगे तो कितना आएगा देखो R की जगे ML by N E square tau into A is equal to rho L by A अब जो cancel रहे हैं उसे काट दो बचाओ answer तो यहाँ से हमारा answer निकला है देखो L से L cancel A से A cancel बचा क्या rho is equal to M by N E square tau अब यह वही फॉर्मुला है जो अभी अभी हमने पीछे resistivity के लिए उसके आथा ठीक है तो दिस इस अ रिलेशन बिट्विन resistivity in terms of electron density and average relaxation time आप इसको आराम से note कर सकते हो तो रिलेशन इसमें भी ड्रेप करेंगे एक deduction of ohms law और दूसरा उसका vector form तो पहले vector form करने जा रहे हैं ठीक है vector form करने से पहले हम एक relation की बात करेंगे relation between current density, conductivity and electric field current density को हम जैसी note करते है conductivity sigma resistivity, conductivity हमने इससे पिछली lecture में पढ़ा है और तीसरा है electric field E ठीक है इनके हमें इसके बारे में relation के बारे में देखना है तो यहाँ पर हम सबसे पहले relation use करेंगे using relation between j that is j क्या है current density and drift velocity that is vd इसके इन दोनों का relation मेंना कई सा relation की एक अलग से video बनाई है मैंने lecture number 2 में lecture number 2 में सारे relations हमने एक साथ पढ़े है तो अगर आपको इसका relation नहीं आदे तो आप lecture number 2 पे जाओ और उस relation को सीखो क्योंकि यहाँ पे हम इन दोनों के relation को नहीं drive कर रहे है इन दोनों का relation यूज कर रहे है तो j और vd का relation जो हमने पढ़ा था वो था j is equals to nevd ठीक है यह हमारा relation था j is equals to nevd और vd का अपने आप में एक drift velocity का expression हमने निकाला है और वो vd का expression क्या होता है vd is equals to e e by m into tau आपको याद होगा drift velocity का expression हमें क्या करना है इस expression में vd की value को put करतो तो यह क्या आएगा देखो यहाँ से हम इसे लिख सकते है j is equal to n e ऐसी रहेगा vd की जागे e capital e by m into tau तो it can be written as n e into e e square tau upon m into e मैंने क्या करा electric field बाला e बाहर लिख दिया है ठीक है और n e square tau by m एक साथ लिख दिया है पिछले lecture में resistivity, conductivity, resistance, conductance के बारे में पढ़ा था आपने तो resistivity और conductivity का मैंने एक formula निकल आया था बहुत important formula और वही ये शायद कुछ आपको नजर आ रहा होगा ठीक है आपको याद होगा हमने वहाँ पे लिखा था using rho is equal to m by n e square tau याद है और ml by n e square tau ये हमारा sigma होता था तो यहाँ पे rho सीदे सीदे हमने यहाँ पे use करेंगे तो यह हो जाएगा हमारा j is equal to m by n square tau रो होता है तो यह क्या हो जाएगा 1 upon rho into e और यहाँ से लिख सकते हम j is equal to 1 upon rho होता है sigma तो j is equal to sigma e यह हमारा relation आ गया between current density j sigma conductivity and e electric field तो यह हमारा पहला relation बन गया है जिसे हम कहते है vector form of ohm slow next चलते है deduction और derivation of ohm slow अब यह थोड़ा सा important है इसे हम सही से करेंगे शुरू से देखो figure मैंने अल्रेडी आपके लिए बना दिया है एक conductor है electric field इस तरफ है ठीक है यह current का direction है electrons की movement हमारी current की direction के opposite है length of a conductor L potential V को E के term में V is equals to E L तो E is equals to V by L अब यहाँ पर हम क्या करने वाले है हमारे पास एक relation देखो electron की जो drift velocity है उसका expression हमारे पास है using ठीक है इसमें मैं written part आपको एक कहानी जो शुरू में लिखते हैं वो आप अपने आप भी लिख सकते हो कि let the land of the conductor be L और E is a electron, capital is a electric field वो मैं नहीं लिख वा रहा हूँ मैं सिधे मुद्धे पे आ रहा हूँ तो using relation of drift velocity ठीक है सिधे सिधे हम drift velocity का relation यूज़ करेंगे इस वाले पार्ट में तो V d का हमारे पास relation होता है V d is equal to e e by m into town और current का V d के term में एक बहुत से simple सा relation है relation between current and drift velocity i and V d i and V d का relation क्या था देख लेते हैं जरा हम यह पहला रहे से तो also using relation between i and V d तो उसका relation क्या होता था i is equal to n e a v d यह दो relation का काम है हमारा ठीक है इन दो relation को हम use करने वाले हैं अब देखो V d की जगे उसका expression पुट कर दो ठीक है तो हम लिख सकते है i is equal to n e a और V d की जगे हम पुट कर सकते हैं e e by m into tau ठीक है solve कर लेते हैं इसको i is equal to n e into e e square ठीक है e square tau उसके बाद क्या बचा a into e upon m अब देखो यहाँ पे v is equal to e l यानि कि e is equal to v by l है इस expression को यहाँ पे e की जगे यूज़ करना है ठीक है तो यह हो जाएगा हमारा यहाँ पे देखो i is equal to n e square ठीक है tau by m यह तो ऐसी रहन दो अब बचा क्या a into e ठीक है a को ऐसी रहन देते है और e की जगे यह यूज़ कर लेते है तो e की जगे क्या यूज़ करेंगे v by l कहां से यूज़ कर रहे देखो यहाँ से ठीक है e की जगे v by l यहां से यूज़ कर रहे तो यह आ जाएगा हमारा i is equal to n e square tau upon m into a ठीक है अच्छा v को इधर ले जाते है i by v बचा क्या a by l i by v को इसको हम पूरे equation को पलेट देने है ठीक है इसको उल्टा कर देने है तो i by v की जगे अगर हम इसे v by i लिखे तो क्या आएगा m by n e square tau into a by l ठीक है m by n e square tau into a by l sorry l by a यहाँ पर लास्ट में पलेट दिया है तो l उपर जाएगा a नीचे आएगा l by a clear चलिए अब v by i उसको ऐसी रहन दो v by i को ऐसी रहन दो m by n e square tau अभी अभी पीछे equation में देखो यहाँ पर यूज किया था हमने m by n e square tau होता है rho तो यहाँ पर इसकी जगे हम लिख सकते है m by n e square tau की जगे हम कहा लिख सकते है rho तो यह जाएगा rho into l by a अब rho into l by a सीदे सीदे होता है r resistance देखो यह कहां से निकला factor on which resistance depends factor on which resistance depends directly proportional to length inversely proportional to area आपको याद होगा हमने class 10th में भी पढ़ा है यह चीज तो यहाँ से निकलके resistivity का formula भी होता है r into a by l तो r is equal to rho l by a की जगे हम r use करेंगे तो यह equation बन जाएगी हमारी तो यहाँ पे हमारी equation बन जाती है v by i is equal to r और v is equal to i r that is the ohms law तो यह हमने ohms law derive कर दिया तो यह था simple सा topic हमारा deduction and derivation of ohms law और इससे पहले वाला जो topic था वो क्या था simply vector form of ohms cell के बारे में पढ़ने जाएगे चलो शुरू करते हैं सबसे पहले cell देखो दो type के होते है primary और secondary primary और secondary cells primary cells वो cells होते हैं जिने हम charge नहीं कर पाते जैसे आप अपने remote घर के remote में जैसे तीवी का remote होता है उस remote में जो cell डलता है घड़ी में जो cell डलता है वो सारे primary cells होते हैं देखो यह वाले इस type का cell है यह वाले cell होते है primary cell जो एक बार यूज कर लिए खतम हो जाते हैं फिर इसका reaction से यह कोई charge नहीं हो सकते हैं हमें इनको change करना पड़ता है secondary cells वो cells होते हैं जिने हम बार बार charge करके यूज कर सकते हैं जैसे आपका mobile charger हो गया battery का charger हो गया यह सब secondary cells में आते हैं ठीक है तो यह आगे non rechargeable और यह आगे rechargeable next देखते हैं cell basically cell को define कैसे करेंगे देखो cell को आप उसका एक chemical reaction है वो already chemistry में, electrochemistry में आप पढ़ोगे ठीक है यहाँ पे हम cell के बारे में कुछ वैसी information ले रहे हैं जो हमारा physics related है वो पढ़ने जा रहे है तो यहाँ पे देखो cell जो है basically cell is a source with supply potential difference now this is important cell एक ऐसा source है जो potential difference supply कर रहा है अभी हम इसको mathematical लिए निकालेंगे भी कैसे ठीक है if cell consumes certain part of the potential difference which it supplies then it is due to the internal resistance of the cell देखो cell में एक आप resistance आप पढ़ते आ रहे हो class 10 से R resistance जो हम circuit में उस करते हैं और एक होता है internal resistance internal resistance मतलब जो cell के अंदर का खुद का resistance है जो उसको थोड़ी सी खपत वो भी कर लेता है जैसे यह आपने लिखा देखों यह आपने then this is due to internal resistance क्या if cell consume certain part of potential difference जो वो supply कर रहा है अगर उसने थोड़ा सा consume कर लिया है वो internal resistance इसका सबसे बड़ी example है farmer को ले लो farmer क्या करता है जैसे उसने गेहों की दान लगाई है तो गेहों जो वो market में बेचेगा clear उस गेहों को जो वो market में बेच रहा है उसको थोड़ा सा part उसने घर पे रख लिया अपने family को consume करने के लिए ठीक है जो साल बर उसका चलेगा तो वो जो थोड़ा सा part उसने consume कर लिया है वो अपने family की वैसे क्या है वही same type में cell है cell जो potential different supply कर रहा है उसका थोड़ा सा part वो consume कर लेता है द्यूटो internal resistance ठीक है अब हम बात करते है internal resistance होता क्या है resistance offered by electrolyte of cell to the flow of current between its electrodes is called internal resistance of the cell electro chemistry में आपने पूरी electro plates पढ़िए cathode anode तो वहां पर जो resistance offered होता है उसको हम क्या कहते है internal license जिसको हम small r से डेपो difference हम हम हो capital R से हम external license को denote करेंगे small r से internal license को denote करेंगे ठीक है यह तो थोड़ा सा theoretical part है थोड़ा सा theoretical part आपके और बचा हुआ है जैसे factors affecting internal license कौन-कौन से ऐसे factors हैं जो internal resistance पर depend करते हैं तो उसको affect करते हैं सबसे पहले directly proportional to the electrode distance जो plate की जैसे यह दो plates होती है उन plates की जो distance होती है उनके बीच की जो distance है उसके directly proportional होगा ठीक है second inversely proportional to the electrode plate area यह जो area है इस plate के area के inversely proportional होगा clear अब देखो area के inversely proportional कैसे होगा जैसे ऐसे area बढ़ा जाएगा देखो इस the plate is filled with positive and negative ions then the flow will stop if area increases the more ions will flow area बढ़ा होते जाएगा ज्यादा ions flow करेंगे उसमें ठीक है तो वो internal resistance को affect करेगा inversely proportional तीसरा है directly proportional to the concentration of electrolytes इसको आप बिल्कुल as it is मैंने notes के form में बना दिया है as it is उसको copy कर सकते हो एक्जामपर की साइट ठीक है चौता है inversely proportional to temperature ठीक है temperature dependency हम औरड़ी election number I think 5 में देख चुके है and nature of the electrolyte because of which nowadays there is variation in the backup of cell और a battery है तो आप देख सकते हो किसी आपके पास कितने सारे फोन होंगे उनके चार्जर होते हैं कोई चार्जर जल्दी चार्ज कर देता है फास चार्जर किसी का बैक अच्छा होता है ठीक है किसी का बैक अच्छा नहीं होता है अब आइफोन वाले गई है हम तो चार्जर नहीं घुमते रहते हैं मेरा भी यहाल है चलो next देखते है चलो अब शुरू करते हैं प्रॉपर्पर्ली यहां से EMM relation between ER and V it is the amount of work done to move a unit positive charge along a closed circuit ठीक है scalar quantity होता है dimension dimension निकाल लेते है यहाँ पर जो EMF है इसको हम E form से denote करेंगी यहाँ पर मैंने capital लिखा हुआ है same as potential इसका dimension देखो potential dimension क्या होता है V is equals to W upon Q ठीक है तो W work done work done होता है ML square T minus 2 divided by Q is equals to AT Q is equals to IT होता है और I का A एंपर तो यह हो जाएगा हमारा dimension ML square T minus 3 A minus 1 यह हो गया इसका dimension अब by definition of EMF EMF होता है work done against external resistance अच्छा from A to B और B to A जो है यह एक circuit बनाना पड़ेगा इसके लिए हम एक circuit बनाते हैं जैसे मान लो यह external resistance है और यह हमारा cell है यह cell का internal resistance है तो एक point देनेते हैं A से B तक अब देखो A से B तक अलग work done होगा क्योंकि देखो हमेशा जो current flow होगा वो होगा higher to lower positive से negative की तरफ ठीक है current flow हम फ्लो करेगा positive से negative की तरफ तो एक तो हो गया work done against external resistance R this is external resistance R from A to B ठीक है अब B से A तक देखो low से high आने में obviously सी बात है कोई भी चीज अगर low से high जा रही है जैसे आप यह bottle है इस bottle को मैं नीचे फेकूँगा high to low ठीक है high से low तो अराम चले आएगी अगर मैं इसे छोड़ भी दूँगा तो भी नीचे चले आएगा लेकिन अगर low से वापस high पे लाना है तो एक external work करना पड़ेगा जैसे मुझे work करना पड़ेगा इस bottle को उपर लाने में और फिर इसे leave करूँगा देखो high से low तो अपने आप चला गया फिर मुझे इसे उपर लाने के लिए तैइटर्नल वापसरो करना पड़ेगे ओडेगा और हरो क penalty ऑड़ेगा यह small आ रहा है ठीक है यह e अब यह हमारा जो पार्टर है यह सेन तो न पार्ट यह cell part है और वो R जो है internal resistance है अब यहाँ पर देख लेते हैं from ohms log ohms log के according इसे first equation मान लिए हमने ohms log के according देखो V is equal to IR होता है ठीक है और V dash क्या हो जाएगा I current तो भही रहेगा लेकिन R आ जाएगा small internal resistance R तो V dash हो गया हमारा I into R और V हो गया I into capital R अब इसको हम equation number 1 में use कर लेते हैं देखो E क्या है E is equal to हमारा है V मतलब I R clear plus V dash मतलब I into smaller चलो उसे कर लेते हैं आगे यहाँ से हम क्या करेंगे हम I common लेंगे तो हमारा आ जाएगा E is equal to I common लेंगे R plus R ठीक है अब यहाँ से हम पहला expression निकाल सकते है current का तो यहाँ से current का expression for current for current हमारा एक formula बन गया I is equal to E ऐसी रहेगा divided by R plus R ठीक है एक formula हमारा यह बन गया clear चलो दूसा देख लेते हैं अब यहाँ से यह तो current के लिए expression है कि यह तो current के लिए हमारा expression आ गया अब देखो current के expression के बाद अब ओम्स लॉप दूबारा यूज करेंगे और उससे देखो क्या होगा हम यह देख सकते हैं also वी इस इक्वल टू आई आई का यह एक्स्पेशन है से यहाँ यूज कर लेंगे तो कितना आ जाएगा देखो वी इस इक्वल टू आई की जगे यह हमारा दूसरा expression हो गया ठीक है potential का अलग अलग form में एस पर दा नीड आपको जरुद पड़ेगी सबकी फॉर्मले की निमेरिकल करने में ठीक है कौन सा expression दिया हुआ है कौन सी quantity given है कौन सी use करनी है वह आपको इसी में से सम्मिट जाएगा तो यह हो गया V is equal to E by R plus R इसको हम ऐसे में सकते हैं E by R plus R एक ही बात है उसमें कोई दिख करते हैं आच्छा जो equation number 1 हमने जो मानी थी देखो equation number हमने E is equal to V plus V dash हमारी equation number 1 थी इसको वापस लिख लेते हैं तो यहां से हम एक लिख सकते हैं also E is equal to V plus V dash अब देखो यहां से हमें एक expression निकालना है V के form में तो V is equal to E minus V dash लिख सकते हैं और V dash देखो क्या माना था हमने V dash मना था I R I into small R मतलब internal resistance तो इसको यहां जाएगा और V is equal to E minus I into R यह हो गया हमारा main formula ध्यार लगना इसको हम यूज करने वाले हैं यह आप note कर सकते हो पॉस करके ठीक है यह पूरा note कर लेना हम आगे चलते हैं अब हमारा next topic है Terminal Potential Difference Terminal Potential Difference TP DB बहुते हैं से The potential drop across the terminal of a cell when the current is being drawn from its from it is called Terminal Potential Difference देखो basically होता क्या है simple language में यह तो इस bookish language आपको सेंटर रचने की दरवात पे हैं EMF minus Potential Difference across Internation मतलब V is equals to E minus IR जो हमने अभी निकाला था basically वह उसी का expression था V is equals to E minus IR लेकिन इसमें दो form होते हैं या तो आप cell को use कर रहे हो या cell को charge कर लो मतलब या तो charging mode पे है या discharging mode पे है उस हिसाप से मतलब when current is drawn हम जब cell से current ले रहे हैं तो होगा हमारा V is equals to E minus IR या दखना negative मतलब की current draw कर रहे हैं और अगर negative की जगे by chance positive लिखा हुआ है तो positive का मतलब की cell को हम charge कर रहे हैं cell is being charged ठीक है यह दो expression जो है इनका घ्यान लखना यह दो अलग-अलग expression जो लिखे है when cell is when the current is drawn and when cell is being charged plus or minus का difference है चलो अब हम यहाँ पे expression निकालते हैं internal इससे निकाल लेते जाएं अराम से आयार के तो चाहिए वी इस इक्वल टू ई- माइनस आई- आयार है यहां से expression आर का निकाल तो यह दर ले जाओ तो यह जाएगा IR is equal to E-V और R is equal to E-V by I अब देखो एक expression तो हमारा यह बन गया ठीक है R is equal to E-V by I अब ओम-slot से अगर I की जगे हम V by R पुट कर ले वी इस इक्वल टू आयर होता है तो I यह क्या होगा V by R तो V by R को अगर हम यह यह यूज करें तो यह लोग सकता है और R is equal to देखो E-V divided by I की जगे है V by R तो R उपा चल जाएगा तो यह हो जाएगा E-V by V into R यह हो गया हमारा internal resistance का formula चाहे potential के V के I हटा I के टम में लो चाहे I अभी और R के टम में लो ठीक है अब इसी से हम case देख लेते है case 1 और case 2 case है when cell is open जब cell open होगा मतलब के switch off है मतलब current नहीं जा रहा है I is equal to 0 उस case में अगर इस condition में हम I को 0 पुट कर दें तो बचे गा क्या B is equal to E मतलब जो potential difference है वो सीधा सीधा EMF के बरावर है EMF मतलब electromotive force ठीक है full form तो potential difference हमारा EMF के बरावर है इस case में लेकिन actually R को हम 0 नहीं ले सकते for a real cell कोई ना कुछ ना कुछ ना कुछ तो R की छोटी से छोटी तो होगी internal license की और अगर कुछ भी value है तो इस expression के according V is equals to E minus IR में R की कोई भी value हुई तो V की value E से कम ही आएगी तो for real cell हम लिख सकते है यहां पे V is always less than so the potential difference is always less than EMF actually ठीक है for a real cell कुछ ना कुछ तो R की value होगी हमारे तो यह था हमारा terminal potential difference अब next देखते देखो graphically functioning of a cell can be represented by the following three graphs तीन graph के basis पे हम cell की functioning को पर सकते हैं समझ सकते हैं बहुत असान है ठीक है इसमें कुछ वैसे इद्वाली बात नहीं है पहला आए जब को ई वर्सेस आर पहली बात तो एक्सरल लेसेस पर इमएफ डिपेंडिन नहीं करता तो इसका तो सीधे सीधे इमएफ जो भी value होगी यहां पर हम ले सकते हैं इस इंडिपेंडेंट ओफ आर ठीक है जो भी value होगी आर कितने value बढ़ते जाए इससे कोई फरक नहीं परेगा दूसरा main game पढ़ने वाला है वी वर्सेस आर ठीक है अब आप उसमें कंफ्यूज मत हो नहीं यहां पर सेल की बात हो लिए पोटेंचिल डिपेंज आप नहीं भी वर्सेस आई ओम्स लॉग आप स्केट लाइन लग बनात्मा ठीक है वी वर्सेस आर के ग्राफ में सबसे पहले किसी भी फिजी ख्लोज सर्केट फॉर अब देखो फिजी क्लोज सर्केट पे टर्मिनल पोटेंचिल डिपरेंच जो होता है वह क्या हो गया वी इज़िवल्स टू आई आर आई की जगे आई की जगे देखो भई एक्सपेशन रखी ही जो आपने पीछे निकाला है यहां पर देख इबाई आर प्लस आर इंटू यह कैपिटल र ठीक है और इसी को हम लिख सकते हैं इबाई अध्यकुर आर को नीचे डिवाइट करोगे तो आर बायर बन हो जाएगा प्लस स्मॉल आर बाय कैपिटल र अब डिफरेंट वैल्यूस पर आप देखो डिफरेंट वैल्यूस यह सबस्वेंट जया थे हैं पहली चंडीशन पहली अमसे यहां दो पर जाए एक्सटन आर इंटरलेसेंस आर के वरावर है उस केस में अगर आर की वैल्य यहां पर रखोगे तो यह आर से आर कट जाएगा वान प्लस वन टू तो यह हो जाएगा हमारा वी हो जाएगा यहां एक्सटन ऩू पर आयखो मान लेते हैं यहां पर लिखके तो मैं तो इस केस में जो भी एम इपसके की वैल्य होगी उसका हाफ हो जाएगा और तो यहां पर त spirituality हो जाएगा आर इंफिरिटी लगज़ आपे तो यह कितना हो जाहएगा देखो एंफिरिटी वाई आर वाई इनफिरिटी जीरो तो सीद्जेगे Напी बर आपकर जाने कि यह जो भी क्वेंडी होगी यह ग्राफ कुछ स्सक्राइप इस की जो shirt कि अउना में इसके बराबर आ तो यह जो E है यह आ गया V is equal to E यह आ गया second case का graph तीरों condition में लिख दी है यह first condition यह second और यह third third देख लेते हैं V versus I का graph V versus I के graph में आप एक चीज़ ध्यान लखना V is equal to E minus I R होता है ठीक है इस equation को मैंसे सकते हैं minus के I R पहले लिख दो plus के E बाद में लिख दो V is equal to और इसे compare कर दो Y is equal to MX plus C से जो कि straight line के equation होती है तो negative slope के साथ यह straight line आ गया यानि कि इसका graph सीदे सीदे बन गया यह negative slope यहाँ पे लिख दो with negative slope तो उस case में यह graph बन गया हमारा इस A point से लेके यह B point तक का graph ठीक है? Y is equal to MXC से compare करा V is equal to I R plus E minus मतलब negative slope ठीक है? तो यह हमारा इसका graph बन गया तो यह तीन graph हो गया हमारे से अब यहाँ पे combination की बात करनी है combination में थोड़ा सा derive करके समझेंगे combination equivalent circuit कैसा बनेगा और कब हमें cell को series में connect करना है कब cell को panel में connect करना है और last में mixed grouping देखेंगे चलो start करते हैं सबसे बहले हम यह समझते है combination of cell यह जो लिखा है ना combination combination of cell basically हम cell को combine क्यों करते है in order to get high current देखें हमें जब current ज्यादा चाहिए होता है तब हम cell को combine करते है either in series और in parallel वो हम देखेंगे कब कौन सा हमें connection करना होता है जिसे हम battery कहते है ठीक है तो basically आप यहाँ पे लिखोगे in order to get high current we use combination in order to get high current we use combination of cells that is called battery combination of cells that is called battery ठीक है अब इसमें भी देखो पहले हम इसको तीन पार्ट में करेंगे पहले पार्ट में पढ़ेंगे cell in series जब cell को हम series में लगाते है तो क्या होता है दूसरे पार्ट में पढ़ेंगे अच्छा series में भी दो चीज़ा आएंगी देखो एक चीज़ा समाज़ लो कि हम पढ़ने कैसे जा रहे जैसे यह हमारा cell का combination है ठीक है उस गरवड हो गया रहा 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 दो मिनटर को सुन्दा सुन्दा लिख रहा था मर्ज हो गया मानलो जैसे हमें बढ़ना है combination of cells तो उस combination को हम पढ़ेंगे दो पार्ट में ठीक है बेसिकली तीन पार्ट में पढ़ेंगे पहले series combination फिर parallel combination और उसके बाद mixed grouping ठीक है series combination parallel combination और mixed grouping अब series combination में भी हम दो पार्ट देखेंगे पहले देखेंगे हम identical sorry non identical का non identical cells और उसके बाद देखेंगे identical cells same काम हम parallel में भी करेंगे और फिर mixed grouping अलग ठीक है तो इस pattern से हम combination of cell को समझेंगे सबसे पहले हम start करते है cell in series का non identical ठीक है तो first हमारा जो है वो है cell in series में ठीक है कौन सा non identical non identical non identical मतलब ठीक है एक तरीके का cell नहीं है हम जो इसका EMF और जो इसका internal license है वो अलग-अलग है चलो बना के देख लेते है non identical आप इसे note कर सकते हो इंद मीन टाइम चलिए आप इस वाले को note कर लो तक तक हम figure बना लेते है मान लो यह a point है इस a point से यह एक cell connected है देखो यह होता है cell का symbol यह जो आपने इंटर लगाया है यह internal license है small r तो यह हमान लेते हैं e1 और यह मान लेते है r1 ठीक है यह point a है यह point b है अब इसमें मैंने क्या करा non identical है तो एक cell और b से c तक connect कर दिया यहां से b से c point तक यह हो गया e2 और r2 ठीक है clear है e1 r1 e2 r2 यह दो different cell है दोनों का mf अलग दोनों का internal instance अलग तो यह हो गया non identical cell अभी non identical cell को देखो हमने series में लगा दिया तो हमने एक formula पढ़ा है formula क्या पढ़ा है हमने देखो v is equal to e minus i r अब इस formula पे हम दोनों cell का potential put करेंगे कैसे पहले हम निकालेंगे a और b के बीच में potential तो यह आ जाएगा हमारा a और b के बीच में हमारा potential आ गया va minus vb is equal to अब देखो a और b के बीच में potential निकालेंगे v is equal to e, e कितना है e1 minus i अब देखो current तो series में same रहता है तो minus के i same रहेगा into r r क्या हो जाएगा हमारा r1 clear है इतना clear है अब यहां से हम क्या करेंगे दूसरा निकालेंगे second cell का मतला potential between b and c अब b and c के बीच में देखो vb minus vc कितना निकलेगा देखो emf कितना है e2 minus current same रहेगा i और r1 की जगे r2 ठीक है दोनों को add कर दो दोनों क्या करो? add कर दो दोनों को add करेंगे तो देखो क्या बनेगा दोनों को अगर हम यहां पर add कर देखो क्या बनेगा b plus का minus का और plus का cancels investigating हो गया Ik expertise v a minus vc is equal to e1 plus e2 e1 plus e2 minus अब देखो minus बाहर ले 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 common क्योंकि i current दोनों में same है बचा क्या bracket में r1 plus r2 इसे मान लो equation number 1 ठीक है यह हमारा आगया equation number 1 अब देखो तब तक आप इसे note कर लो यहाँ पे identical cell का जो हम कर रहे हैं अब right side में मैं इसका आगया explanation करूँगा ठीक है अराम से समझो धिरे धिरे कोई दिक्कत नहीं है चलिए यह आपने note कर लिया होगा अब देखो first equation बन गई अब हम इसका equivalent circuit बनाएंगे equivalent circuit जब इसका series का equivalent circuit बनाएंगे तो देखो equivalent circuit कुछ इस तरीके का बनेगा यह बन गया इसका equivalent circuit यह point है इस a point से यहाँ तक हमने लिया c point तक तो यह हो गया हमारा e equivalent और यह हो गया r equivalent ठीक है इसका equivalent circuit यह है अब इस equivalent circuit में same चीज़ v is equal to e minus i r अगर हम पूट करेंगे तो क्या आएगा देखो va va minus vc is equal to अब va minus vc is equal to e है e की जगे e equivalent तो e equivalent minus current देखो series में same रहेगा i रहेगा तो i और r की जगे r equivalent इसको माल लेते है equation number 2 अब one और two को compare करते है ठीक है one और two को compare करेंगे तो on comparing one and two on comparing one and two on comparing one and two अब one और two को compare करो तो देखो e1 plus e2 और e equivalent तो यहाँ से क्या आएगा e equivalent is equal to e1 plus e2 और minus के i minus के i ऐसी है r1 plus r2 r equivalent यहाँ पर जाएगा and r equivalent is equal to r1 plus r2 तो यह हमारा equivalent circuit आ गया non identical case के case में ठीक है इसका formula आ गया non identical के case में यह हो गया हमारा formula ठीक है चलिए आप यह note कर लो अब इसी का हम identical का case समझेंगे identical case में कुछ नहीं होना है बस यह जो even e2 differently आता यह normal लेंगे तो आप note कर लो मैं next page पे चल रहा हूँ अब हम इसका identical अच्छा add-on करना कोड़ेगा page add-on ठीक है तो देख लेते हैं किसका था identical का now the case is of identical cells ठीक है identical cell का पहले एक figure बना लेते हैं figure से समझेंगे देखो यह identical cell का figure है n number of cells तक ले रहे यह बन गया इसका figure हमने इसमें cell कितने current करें देखो यह e r यह first cell यह e r यह second cell ऐसे करते करते कहां तर जाएंगे हम n number of cells तक यह e और r n number of cells तक इसमें हमने identical cell में connect कर दिया है ठीक है अब पिछले वाले concept को यूज करके identical cell का n number से combine कर दिया है उससे क्या फरक पड़ेगा अब यह वाला part important है अब रहा ठीक है इसी में आपको पता लएगा कि cell को जब charge हो discharge हो तो series में connect करना चाहिए यह नहीं करना चाहिए यह बहुत जनरल बात भी है ठीक है हम नॉर्मली जए cell को यूज करते हैं तो उसका combination series होना चाहिए पहलन होना चाहिए इसका mathematically आपको यहाँ पर सवज में आएगा कि cell को हमें कैसे connect करना चाहिए ठीक है चलो इस पर आते हैं सबसे पहले इसका equivalent का देखो फॉर्मला मा अलड़ी निकाल चुके हैं E1 प्लस E2 और R1 प्लस R2 अब अगर इसका हमारा N टाइमस में आएगा तो हम इसी से लिख देंगे E equivalent is equal to E1 प्लस E2 प्लस इस circuit के लिए E N या फिर इसको लिख सकते हैं N टाइमस लिख सकते हैं N टाइमस लिखेंगे तो यह क्या जाएगा N इंटू E N टाइमस उस E का अब similarly अगर मुझे यहाँ से R equivalent निकालना है तो R1 प्लस R2 प्लस कहा तक N टाइमस तो यह जाएगा N इंटू R ठीक है अब इसी circuit का equivalent circuit बना लेते है equivalent circuit अभी बनाया था हमने तो equivalent circuit कैसे बना था हमारा यह इस तरीके से equivalent और R equivalent ठीक है इसी का हमने equivalent circuit बना लिया अब देखो equivalent circuit बनाने के बाद सबसे पहले तो formula formula हमने पढ़ा हुआ है I is equal to E by R plus R यहाँ पर यही formula क्या है E की जगे E equivalent R की जगे R equivalent तो E equivalent हमने कितना निकाला है देखो यहाँ से E equivalent हमने निकाल रखा है N E ठीक है तो I E equivalent कि जगे आ जाएगा N E divided by R external resistance यह वाला R तो ऐसी रहेगा plus plus R equivalent कितना निकाला है हमने N R तो यह हो जाएगा N R यह बन गया इसका formula for current I is equals to N E by R plus N R यह important formula है इसको समझ देना इस पर numerical भी आएगा और इस पर हम case भी करने जा रहे है ठीक है इसे आप note कर लो तब तक हम इस पर case कर लेते हैं ठीक है हमारा case number one case number one इसको अराम से figure के साथ note भी कर लेना ठीक है अब हम case इसमें क्या पढ़ेंगे कि अगर हमारा cell इस case में fully charged है ठीक है हमारा case number one आएगा if cell is fully charged cell is fully charged का क्या मतलब है देखो पहले तो यह समझो कि cell fully charged का क्या मतलब है ठीक है basically यह जो condition बता रहा है वो condition है कि हमारा जो external resistance है आर प्लस अगर आर इस फार फार गेटर दन अ एन आर है तो यह condition क्या हो जाएगी इससे लिख लेते हैं सो आर प्लस एन आर अब अगर देखो आर बहुत ज़्यादा बढ़ा है तो अन आर को इग्नोर कर सकते हैं तो हमारा जो आर प्लस अन आर है वो किसके बराबर आ जाएगा इस नियरली इक्वल टू आर भाई बहुत बड़ी वैल्यू है एक करोड रुपे है अब उसमें बहुत छोटी सी वैल्यू पॉइंट जस पैसे यह बीच पैसे एड़ उन करेंगे को इतना फरक नहीं पड़ लेगा उसी तरीके से आर प्लस अन आर में आर की वैली बहुत जादा फारफा गेटर देने बहुत जादा बड़ी है तो उसको नियरली इक्वल टू हम आर ले सकते हैं तो अब इस फॉर्मले को यहां पर यूज करेंगे तो यह हो जाएगा आई इस इक्वल टू फॉर्मल n e by r ठीक है यह बन गया देखो हमारा पहला फॉर्मला यह फॉर्मला किस केस में वाक करेगा यह फॉर्मला केस वन में वाक करेगा जब सेल फुल ली चार्ज है और इससे क्या पता लगता है देखो n इसका मतलब देखो i is equals to e by r है current due to single cell यानि कि जब को cell को series में connect किया है औ n times current due to single cell n times current due to single cell क्योंकि देखो i is equal to e by r जो होता है वो है current due to single cell ठीक है तो उसका n times हो जाएगा charging केस में यह था हमारा केस नमबर 1 अच्छा अब ही चलो इसी पर हो जाएगा भी इसी में में आपको एक केस नमबर 2 बदाता हूँ ठीक है इसी में देख लो हम case 2 अब case 2 हमारा है if cell is fully charge की जगे fully discharge short में लिख रहा हूँ है if cell is fully discharge अगर cell fully discharge है तो इसको पलट दो अब जो condition आएगी वो r is far far less than nr आजाएगी और इस case में इस case में आप देखो r plus nr जो था इसमें देखो nearly equal to r आया था इसमें nearly equal to क्या आएगा nr आजाएगा यस यह चीज़ें हमारी पलट जाएगी तो condition यही उस करते हैं यही वाला current का condition यही उस कर लो तो current i कितना निकलेगा देखो n e by r plus nr तो यह जाएगा n e by r plus nr की जगे nr आजाएगा यह capital है n से n कड़ गया तो यह आया हमारा i is equal to e by r इससे क्या पता लगता है i is equal to e by r इससे क्या पता लगता है इससे हमें यह पताता है कि जो हमारा current था वो due to single cell का output आया है current due to single cell का output आया है current due to single cell का हमारा output आया है ठीक है इसका मतलब always connect cell in series when it is fully charged जब भी cell fully charged हो उसको series में connect करना है यह इसका conclusion है यह इसका conclusion, always connect cell in series when it is fully charged, ठीक है, यह ध्यान लखना, यह sentence अभी यहाँ पर में लेक नहीं पह रहा हूँ, आप इसे note कर लो, always connect cell in series when it is fully charged, क्योंकि उसमें n times का उसको output मिलेगा, n into e by r, अगर वो discharge होगा, उसको series में connect करोगे, तो कोई फायदा नहीं है, output current single, जितना current single cell का आथ उतना ही output आ रहा है, यहाँ से mathematically proof भी हो गया, तो यह था हमारा series का पूरा case, अब हम next करते हैं, parallel combination, parallel combination of cells, parallel combination of cells, जैसे series करता है, वैसी parallel combination था, बस parallel combination में यह होता है, कि, एक common point पे दो cell connected होते हैं, ठीक है, figure देख लेते हैं, मानलो यह A point है, और यह B point है, अब इसी A और B के बीच में, क्या होगा, दूसर cell connected होगा, इसे लिए लेते हैं E1, R1, इसे लिए लेते हैं E2, R2, ठीक है, यह है, अब potential difference across A and B निकालते हैं, potential difference across A and B केता होगा, VA-VB, यहाद दोगा, आपको parallel combination में potential save रहता है, ठीक है, series में change होता है, इसमें current differ करेगा, इसमें current जो निकलेगा, यहाँ से I1 और यहाँ से I2 निकलेगा, तो इसको use कर लेंगे, तो formula है हमारे पास, यहाँ पे देखो, V is equal to E minus IR, तो यहाँ से हम formula ले ले QE minus V IR, यहाँ से अगर हम I निकाले तो कितना आएगा, डेको I is equal to E minus V by R, यह current का expression आगया, current का expression क्यों निकालने यह बी मैं बता दूँ कर्ण्ट के expression इसले निकालने है, क्योंकि parallel combination में current differ करता है, potential same रहता है, ठीक है, तो potential vary नहीं कर रहा है, तो उसके बेख़़ इसलिए हम current ले रहे हैं, अब i का expression आ गया, sorry, i का expression आ गया तो हम i1 और i2 निकालेंगे अब, अब देखो, सबसे पहले निकालते हैं i1, तो i1 कितना निकलेगा देखो यहां से, i1 इस expression रिपर्ट करो, i1 is equal to, अच्छा इसको हम ऐसे भी लिसकते हैं, separate भी लिसकते हैं, e by r minus v by r, क्यों हम separately ही use करेंगे, इसलिए हम separate कर सकते हैं यहां से, तो i1 कितना हो जाएगा, e1 by r1 minus v by r1, यह हो गया i1, ठीक है, यहां से i2 भी लिख लेते हैं, i2 कितना आएगा देखो, e2 by r2 minus v by r2, तो हमने दोनों current निकाल लिया, i1 और i2 यहां पे निकाल लिया, जो काम पीछे कर रहा था देखो, पीछे हमने क्या करा था, दोनों को add करा था, आपको याद होगा, देखो, series में आ जाओ, यहां पे हमने दोनों को क्या करा था, add करा था, ठीक है, वही add हम वहां पे भी करेंगे, वही add हम यहां पे भी करेंगे, तो adding both i1 and i2, अगर i1 और i2 दोनों को add करेंगे, तो तो देखो क्या बनेगा i1 i2 दोनों को add करेंगे तो हमारा आ जाएगा i1 प्लस i2 is equal to left side बाला e1 by r1 plus e2 by r2 अच्छा minus बाहर ले लो minus v ठीक है और common ले लेंगे अंदर क्या बच्चा 1 by r1 plus 1 by r2 इसको माल लेते हैं equation number 1 देखो बिल्कुल same process भाही है जैसे पहले चल ला था पिछले series में करते हैं वैसी करेंगे ठीक है अब हमें इसका क्या करना है इसी का equivalent circuit बनाना है equivalent circuit कैसे बनाएंगे देखो इसी का equivalent circuit क्या होगा a और b के बीच का equivalent this is point a ठीक है this is point b यह हो जाएगा हमारा e equivalent और यह r equivalent ठीक है अब इसी equivalent circuit का अगर हम expression लिखें इसके basis पे तो हमारा हो जाएगा i is equal to क्या हैगा e equivalent by r equivalent ठीक है minus v by r equivalent this is equation number 2 clear अब 1 और 2 को हम compare कर लेते हैं तो हम लिख लेते हैं comparing 1 and 2 1 और 2 को हम compare कर लेते हैं तो देखो equivalent compare करेंगे तो e equivalent by r equivalent आजाएगा क्या इससे compare कर लो e 1 by r 1 plus e 2 by r 2 तो e equivalent by r equivalent is equal to e 1 by r 1 plus e 2 by r 2 ठीक है और दूसरा क्या है v तो चलो same है 1 by r equivalent 1 by r equivalent is equal to 1 upon r 1 plus 1 upon r 2 देखो इसी में ही अगर इसका general formula बनवादू में यह तो हमने दो लिए थे इसलिए अब इसी में general formula बनाएंगे तो इसी में add on कर सकते हैं plus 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 कहां से कहां तक देखो e n by r n तक इसी में general expression बन जाएगा और plusyए कहां तक हो जाएगा plus 1 by r n तक तो यह हमारा क्या हो गया यह हो गया हमारा general expression ठीकिया इसे हम general expression में लोटे है तो यह हो गया हमारा दोनों general expression यह हम लिसके हैं in general ठीकिया in general मैंने उसी में बना दिए वैसे अलग से लिख था बढ़ इससे बना दिया तो यह हमारा equation हो गया जनल expression का equivalent का किस case में non identical की case में अब page and order on कर लेते हैं अब हम करेंगे identical का case ठीक है identical का case तो पॉर आइडेंटिकल सेल्स ठीक है आइडेंटिकल सेल मतलब यह और आर हमारे बराबर रहेंगे सबसे पहले इसका figure बना लेते हैं इस a point से पहला cell resistance यह आगया a point से लेके b point तक यह हो गया हमारा दूसरा cell यह internal resistance ठीक है और इसी को हम लेते हैं n number के लिए e r e r e r ठीक है यह first cell यह second cell यह n number of cell ठीक है यह circuit है और यह हमारा capital R अब equivalent का जो हमने formula पढ़ा है उसको अगर हम इस circuit में apply करें identical cell में तो देखो क्या निकल के आता है 1 by r equivalent is equal to simple 1 by r plus 1 by r plus dot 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 plus 1 by r कितने time तक n times तक तो यह जाएगा सीधे सीधे जाएगा n by r देखो यह formula का expression में यहां से use कर रहा हूँ यह वाला जो हमने निकाला है equivalent circuit के दोनो formula हम यहाँ पर use कर रहे है ठीक है अब 1 by r equivalent यह बन गया n by r दूसरा formula यहीं से हम निकाल लेते हैं दूसरा equivalent का e equivalent by r equivalent देखो यह क्या बनेगा e by r plus e by r प्लस e by r कहां तक n e by r तक ठीक है अब हम यहां से हम एक काम और कर सकते हैं यहां से हम e equivalent को यह भी लिख सकते हैं e equivalent is equal to n e by r into r equivalent यहां पर आ गया ठीक है यह वाला r equivalent राइट साइड में भेज दिया यह आ गया अब r equivalent का देखो ऊपर से expression क्या आएगा यहां से इस वाले पार से अगर हम r equivalent निकालना चाहें तो r equivalent कितना आएगा 1 upon r equivalent n by r है तो r equivalent ऊपर कर दो क्या जाएगा r by n देखो इसको यूज़ करेंगे इसको यूज़ करेंगे हम ठीक है कहाँ पर यहाँ पर r equivalent r by n को यहाँ यूज़ करेंगे तो देखो यह expression क्या बनेगा यहाँ से हो जाएगा यह e equivalent is equal to n e by r into r equivalent की जागे r by n n से n कड़ गया r से r कड़ गया कितना आ गया e के बराबर यानि कि parallel combination में देखो potential वैसे भी चेंग जिता है यहाँ पर emf भी चेंग नहीं हो रहा है equivalent emf emf के बराबर यह identical cell में एक चीज़ तो यहाँ से clear हो कोई ठीक है अब इसका equivalent circuit भी बना लेते हैं देलो इसका equivalent circuit कैसा बनेगा कुछ इस तरीके से बनेगा ठीक है यह point a ले लो यह point b ले लो यह e equivalent यह r equivalent और यह capital r इस equivalent circuit का अगर हम current का expression निकाले तो i is equal to e equivalent by r plus r equivalent होता है ठीक है यहाँ पर put कर देते हैं e equivalent किसके बराबर आया है e के बराबर आया है divided by r ऐसी रहेगा plus r equivalent का formula क्या है r by n r equivalent का formula हमारा क्या है r by n ठीक है यहाँ से अगर हम इसका lcm लेंगे तो इसको हम ऐसे वी ली सकते है lcm लेंगे n यहाँ multiply हो जाएगा denominator के denominator वाला n उपर आ जाएगा तो n e by n r plus r यह हमारा current का expression हो गया ठीक है अब इस current से हम case करेंगे अपना जो से पिछले वारे case किया था वैसी यहाँ पर भी case करेंगे case 1 इसको मैं short में लिख रहा हूँ case 1 हमारा discharging का होगा case 2 हमारा charging का होगा तो पहला case है हमारा discharge का ठीक है जैसे हमने वहाँ पर निकाला था वैसे यहाँ पर भी निकालने है discharging का case होगा discharging में आपको पिछला याद होगा कि charging वाले case में r was far far greater than nr था और उसमें discharging वाले में r is far far less than nr same expression को हम यहाँ put करने वाले हैं तो देखो discharging वाले case में r is far far less than nr अगर यह condition हम put करें उपर तो देखो क्या आएगा r is far far greater than nr तो हमारा यहाँ पर r प्लस r by n में r अगर बहुत छोटा होगा तो हम r को ignore कर सकते हैं तो यह current कितना हो जाएगा निकाल के देखो current यहाँ पर कितना हो जाएगा अगर r हमारा बहुत छोटा हो जाएगा तो current कितना हो जाएगा सीधे सीधे n e by r n e by r मतलब discharging वाले case में n times हो जाएगा current due to single cell के यहीं अगर charging का case निकाले case number 2 ठीक है charging वाला case निकाले charging वाले case में क्या होगा देखो r is far from greater than nr अब यह directly put कर दो सीधे सीधे r plus nr सीधे सीधे r हो जाएगा तो i is equal to e by r यह आ जाएगा इस case का formula दोनों case से क्या पता लगता है देखो दोनों case से आप सोचो इसमें क्या पता लग रहा है आपको case 2 में वही आ गया current due to single cell यानि कि अगर cell हमारा parallel connection है उस case में charging वाले case में आपका parallel जोड़ोगे तो भी current due to single cell का ही output आएगा ठीक है और discharge वाले case में end times यानि कि अगर आपका cell discharge है तो इसको parallel connection जोड़ो तो आपको output end times में मिलेगा ना की series में तो this was the expression for parallel ठीक है आज हम खरेंगे that is the third part जो है हमारा mixed grouping of cells identical का case में ठीक है तो चलो heading डाल लेते है mixed grouping of cells identical के case में identical cells के case में ठीक है mixed grouping of cells सबसे पहले इसका हम figure देखते हैं देखो mixed grouping का मतलब series और parallel combination साथ में ठीक है ये दूसरा cell लगाया ऐसे करते करते हमने ये बी point तक n number of cells लगा दिया अब n number ने ले रहे हम इसमें दूसरा लेंगे कुछ आभी बताता हूं क्या लेंगे ठीक है दूसरा ले लेते हैं cell ये हमने connect कर दिया दूसरा cell इसी तरीके से ये हो गया हमारा external resistance से connect अब देखो naming इसमें एक first row देखोगे तो इसमें series में लगे है और पैरलल भी ये कहा तक है एं नमबर तक तो हम एन लेके series को s से डिनोट कर रहे है parallel को p सी डिनोट कर रहे है तो इस आप से ये देखो ये हो गया first cell ये हो गया second cell ऐसे करते करते ये हो गया s number और और ये हो गया हमारा second cell ऐसे करते करते P number of cells मतलब S number है N times of series P number है N times of parallel तो हाँ N use कर रहे हैं series के लिए S और parallel के लिए P use कर ले अब यह हो गई mixed grouping का figure यह external resistance R है identical है तो यह सब क्या होंगे E, R E, R E, R इसी तरीके से सारे होंगे E, R E, R E, R E, small r R R यह इनकी name X भी हो गई clear अब अब अगर यहां पर हमें लिखना है total number of cells तो देखो total number of cells तो total number of cell को ले लेते हम N that is equal to S into P जेतना series का number है into P तो S into P हो गया हमारा total number of cell ठीक है अब हमें इसमें क्या करना है पहली row का equivalent निकालेंगे अब देखो बिल्कुल sequence wise करेंगे अभी first row में S number तक है मतब कई सारे cell है उसका equivalent एक निकालेंगे सिर्फ पहली row का first row, first line का देखो तो first line का equivalent कैसे लिखेंगे आब देखो for first row first row का equivalent देखो क्या लिख लेगा सिर्फ में तो सिदे सिदे लिख लेते हैं R equivalent R equivalent is equals to R plus R plus dot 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 plus कहा तक R होगा कहा तक S times तक S times तक तो इसे हम क्या लिख सकते हैं S R ठीक है हमारा जो R equivalent हो किसके बराबर आ गया S R के बराबर चलो E equivalent निकाल लेते हैं E equivalent ठीक है is equal to E plus E plus dot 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 plus E कहा तक S times तक S times तक तो यह क्या हो जाएगा S into E तो first row के लिए R equivalent और E equivalent हो गया अब यह जो first row के लिए होआ है इसका equivalent circuit बनाते है so its equivalent circuit is अब इस circuit का equivalent circuit देखो कैसे बनेगा this is point A point A से ले जाओ यह पहली row का equivalent circuit हो गया first row का equivalent circuit मतलब यह इसका equivalent circuit हो गया देखो first row का इन सब का equivalent सीदे सीदे क्या बन जाएगा देखो SE और SR तो यह हो जाएगा SE यह हो जाएगा SR ठीक है इसी तरीके से second row का equivalent circuit क्या आएगा देखो इसी तरीके से last row का equivalent circuit भी बना लेंगे यह connect हो गया हमारा external resistance है that is R तो SE यह भी S E SR यह भी S E SR अब simple अब देखो यह circuit क्या हो गया थोड़ा सा simplify हो गया अब यह mix जा mix से अब यह series वाला हमने solve कर लिया अब बचाएए parallel वाला combination अब हम इस parallel वाले combination को करेंगे अब parallel combination के लिए parallel का formula formula देखो मैं आपको पहले बता दूँ जो हम लगा रहे identical cells का पहले alpha formula हमारे पास यह अलुड़ी रखा है one upon R equivalent और equivalent by R equivalent यह पिछ्री lecture में हमने करा हुआ है इसी को continue कर रहे है कि तो यहां से हम सबसे पहले क्या निकाल लेंगे देखो one by R equivalent ठीक है यह हमारा parallel का formula है तो one by R one plus one by R two plus one by R three होता है identical cell एक लिए R R R यहां पे SR SR और SR है तो सीधे सीधे हो जाएगा one by SR plus one by SR plus dot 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 plus one by SR कितने times तक देखो P times था हमारा कितने cell है P रोज तक तो P times तो basically यह कितना हो जाएगा one upon R equivalent is equal to P by SR और एक चीज़ और निकाल सकते हैं यहां से R equivalent निकाल लो है R equivalent is equal to SR by P यह आगे काम आएगा इसको लिख लेते हैं ठीक है इसे note कर लो आप यह आगे काम आएगा R equivalent निकाल लिए हमने SR by P अब दूसरा formula हमारे पास क्या है देखो E equivalent by R equivalent का formula E by R E by R करके ठीक है इसको भी यूज़ कर लेते हैं तो दूसरा formula में यहां पर यूज़ कर रहा हूं देखो तो यह जाएगा E equivalent by R equivalent is equal to यह जाएगा E by अच्छा S E by S E by S R plus S E by S R plus dot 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 plus S E by S R यह भी कितने टाइम्स है? P टाइम्स है ठीक है? यह भी हमारा कितने टाइम्स है? P टाइम्स आप इसको नोट कर लो मैं next page पर जा रहा हूँ अब यह P टाइम्स है तो इसको हम कैसे लिखेंगे देखो next page पर अब इसी को जो हमने पिछला वाला देखो पिछला page इसी को हम P टाइम्स हैंगे तो P S E by S R हो जाएगा ठीक है? यह हो जाएगा हमारा P E by R बचा इसे हम लिख लेते हैं E equivalent is equal to R equivalent को उधर ले जाओ तो यह हो जाएगा P E by R into R equivalent अब देखो R equivalent की value हमने क्या निकाल लिए है? S R by P इसको हम put करेंगे यहाँ पे यह R equivalent जो यहाँ पे आ रहा है यहाँ पे put करेंगे तो यह हो जाएगा S R by P अब देखो R से R cancel P से P cancel और R से R cancel देखो क्या बचा? तो हमारे पास आ गया E equivalent is equal to S into E यह आ गया E equivalent की value अब R equivalent और E equivalent दोनों हमारे पास आ गया अब हम क्या करेंगे? इस circuit को भी और simplify करेंगे इस वाले circuit को और simplify करेंगे P times इसका E equivalent circuit बनाएंगे तो इसका E equivalent circuit कैसे बनेगा? Now Simplifying more तो अब और circuit कैसा बनेगा? देखो Complete equivalent circuit बन गया यह This is external circuit This is point A This is point B ठीक है? यह हो गया हमारा E equivalent और यह हो गया R equivalent और यह हो गया हमारा external resistance R अब इस circuit का current अब देखो current का expression आपको याद होगा normal आपको मैंने trick बताई थी I is equal to V by R होता है यहाँ पे cell की केस में I is equal to V की जगे E by R की जगे R plus small r यह simple trick है वैसे हमने cell में निकाल रखा है इसको बस याद रखने के लिए है कि V की जगे हमारा E आ जगे और R के साथ internal resistance भी जोड़ जाएगा तो इस वाले formula को यहाँ रखते है current यह हो गया आएगा I तो अब I का expression रखना है तो I का formula है हमारे पास I is equal to E की जगे देखो आएगा E equivalent तो E equivalent divided by R plus R equivalent R plus R equivalent अब यह आ गया हमारे पास ठीक है? clear है आपको? सबको? ठीक है? तो R plus R equivalent शायद उपर का top थोड़ा सा मैं सही से visual करायता हूँ यह हाँ now अब इस वाले formula में हम put करेंगे इन दोनों की value देखो E equivalent की value हमारे पास यह है और R equivalent की value हमारे पास यह है ठीक है? इन दो value S R by P याद रखना हम इन दो value को put करने वाले है तो हमारा यहां से हो जाएगा देखो I is equal to E equivalent की जगे S E divided by R ऐसी रहेगा प्लस R equivalent की जगे यहां से value put कर दो S R by P तो यह हो जाएगा S R by P अब देखो यहां L C M लेते तो यह हो जाएगा हमारा I is equal to देखो इसका L C M लोगे तो P यहां multiply होगा दिनोमेटर वाला P सबसे उपर चले जाएगा तो P S E divided by P R प्लस S R अब सबसे पहले जो start करा था हमने वहां पे देखो total number of cell लिखा था हमने P into S आया था N यादे P into S N इसको यूज करेंगे तो P into S यहां पे लिखेंगे since P into S is equal to N तो इसको यूज करेंगे तो यह हो जाएगा हमारा current का expression I is equal to N E divided by P R plus S R यह mixed grouping of cell के लिए current का expression निकलाया अब इसमें एक condition है ठीक है for maximum current for maximum current हम अदे को maximum current के लिए condition है यह condition आप याद भी कर सकते हो ठीक है अगर नहीं आएगा तो अगर समझ में नहीं आएगा तो comment section में बताना condition यह होती है that P R should be equal to S R ठीक है यह condition अभी आप learn कर सकते हो ज़्यादर detail में इसमें हमें solve करने जरवत नहीं होती exam में कैसे आएगा नहीं आया आप मुझे message करके पूर सकते है मैं बता दूँगा आपको P R is equals to S R तो लेट स्टार्ट क्रिचॉफ्स लॉउफ आपने इससे पहले की वीडियो देख ली होंगी और आपको पसंद भी आ रही होंगी प्लीज डू लाइक शेर एंड सब्सक्राइब सबसे पहला क्रिचॉफ्स करेंट लॉफ पॉइंट रूल और जंक्शन लूफ जो पहला रूल हमें पढ़ना है वो उसका जो नाम है क्रिचॉफ्स करेंट लॉफ पॉइंट रूल और जंक्शन रूल तीनों चीज बोलते हैं इसको ठीक है पहला वाला part है हमारा basically जो हम इसे पढ़ेंगे वो है Krichoff's current law इसे हम पढ़ेंगे KCL Krichoff's current law तो first law का statement है current के लिए ठीक है first law का statement है current के लिए दिखते है statement क्या कहता है statement कहता है the sum of all the currents meeting at a junction देखो ये जो point है इसको ले लेते है P, this P point is a junction ये figure बना हुआ है, this P point is a junction तो sum of all the currents जो इस पे meet कर रहे है is always zero इस part को देखो is always zero अभी ये पहली बार में ये sentence समझ में नहीं आएगा कि sum of all the currents कैसे होगा zero क्योंकि यहां तो दो current आ रहे हैं और यहां पे बागी तीन current जा रहे है तो इस चीज को देखो हम कैसे समझेंगे इस P point को हमाले लेते हैं junction point ये कौन सा हो गया, junction point ठीक है, junction एक ऐसा point होता है जहां से कई सारे रास्ते निकलते हैं ठीक है, आपने उसमें सुनाओगा railway stations पे सुनाओगा आपने कि कुछ stations के आगे junction होता है जैसे दिल्ली junction है, मेरट junction है ऐसे कई सारे ऐसे हमारे पास stations हैं जो junction होते हैं बट कई सारे stations junction नहीं होते हैं तो junction जहां से different ways निकलते हैं वो junction होते हैं, जहां से अलग-अलग दिशा में जाने के लिए रास्ते निकलते हैं तो उसी तरीके से current है तो यहाँ पर यह जो junction rule है, इसलिए इसका नाम junction rule भी पड़ा है, देखो क्या कहता है, current at P अगर हम निकालेंगे, या फिर हम इसलिए say I at P अगर हम निकालेंगे, तो इस पार्ट पर देखो I1 और I2, यह दोनो incoming current है, हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, incoming वाले को positive ले रहे हैं, incoming व I1 प्लस I2, इस figure के हिसाब से देखो I1 और I2 current P point पे आ रहा है, ठीक है, प्लस, आप देखो I3 current जा रहा है, तो minus I3 plus minus I4 plus minus I5 equal to 0, आप देखो, टीन current जो outgoing वो negative ले लिए, इसका अगर हम bracket open करें, तो यह क्या बन जाएगा, I1 plus I2 minus I3 minus I4 minus I5 equal to 0, ठीक है, भाई, statement के साब से sum of all the currents, तो sum of all the currents अब ने 0 ले लिया, अब minus वाले पार्ट को उधर ले जाएगा, तो देखो क्या बनता है, और we can write I1 plus I2 is equal to I3 plus I4 plus I5, अब यह चीज देखो आप, I1 plus I2 is equal to I3 plus I4 plus I5, I1 और I2 current जो है, वो हमारे incoming current है, जो junction की तरफ जा रहे हैं, और I1, I3, I4, I5 जो हैं, वो outgoing है, यह देखो, यह तीनो, outgoing है, तो उन दोनों को, जो overall sum था, वो 0 था, overall sum 0 लिखने का हमारा मतलब है, sigma I is equal to 0, ठीक है, mathematically इस statement को कैसे लिखोगे, mathematically sigma I is equal to 0, और यह हो गया उसका proof, total incoming current is equal to total outgoing current, यह कहता है हमारा क्रिचॉफ्स, current law, point rule और junction rule, वोप आपको यह part clear हो गया होगा, पहला वाला बहुत असान है, current rule, current rule को हम use करते हैं, एक equation बनाने में, आगे आपको numerical में दिखेगा, second, इसी current rule में सबसे important बात जो हमारे exams में आता है, specially, ठीक है, आप यह देखो, यह वाला प्याद रखना, i1 प्लस i2 is equal to i3 plus i4 plus i5, इसी को use करेंगे हम, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं, i1 plus i2 is equal to i3 plus i4 plus i5, ठीक है, अब इस current में हम देखो, i is equal to formula होता है हमारे पास, आपने formula पढ़ा होगा, i is equal to q by t, या q is equal to i t से आपको याद रा सकता है, ठीक है, इस formula को यहाँ पर use करेंगे है, तो देखो, इसे हम लिख सकते हैं, i1 को q1 by t plus i2 को q2 by t is equal to q3 by t plus q4 by t plus q5 by t, अब यहाँ पर इस चीज़ को अगर आप t common लेके काट दोगे, तो i hope आपको समझ में आ गया होगा कि मैं क्या लिखना चाहरा हूँ, और q1 plus q2 is equal to q3 plus q4 plus q5, अब यह क्या परूफ कर रहा है, इस statement को देखो, यह जो हमने निकाला है, यह basically क्या निकाला है, according to the law of conservation of charge, it can neither be created nor be destroyed, only it can be transferred, और यहाँ पर यह वही चीज़ परूफ हो रहा है, आप देखों, यहाँ पर यही चीज़ परूफ हो रहा है, कि जितना हमारा incoming charge था, जितना हमारा incoming charge था, that is equal to, किसके? outgoing charge के, तो basically, first law is based on law of conservation of charge, जितना incoming charge से, that is equal to outgoing charge, यह आपने prove भी कर लिया, अगर मान लो short में यह prove करने के लिए भी आता है, तो आप इस तरीके से दिखा सकते हो, कि incoming charge हमारा outgoing charge के बराबर है, तो यह हमारा prove हो गया, first law is based on the law of conservation of charge, यह आपको याद रखना है, कि कि जो उसका first law किस law पे based है, अब बात करते हैं, second law की, किर्चॉफ्स voltage law, जिसे हम बोलते हैं KVL, किर्चॉफ्स voltage law, KVL, statement देख लेते हैं, अब पहने तो आपको लूप पताना पड़ेगा, एक circuit ले लेते हैं, ठीक है, figure और आजता हूँ मैं आपके लिए, figure देख लो, यह हो गया हमारा figure, यह rice test लगा देते हैं, अभी यह rough figure बढ़ाया है मैंने, आगे आपको मिले गई, हम यह closed mesh ले लेते हैं, A, B, ठीक है, C, D, A, इसी दो mesh की बात करें देखो, इना closed mesh, A, B, C, D, A, और A, D, C, B, A, दोनों तरफ से कैसे ही पढ़ सकते हैं, इट ड़सेंट मैंटर, अब इसी mesh में हमारा यह हो जाएगा, E1, यह हो जाएगा second E2, ठीक है, यहां से ले ले लेते हैं, I1, इदर ले लेते हैं I2, वो तो कुछ भी ले लो, अभी फिलाल के लिए, यह कोई वैसा question नहीं है, this is I1, यह हमारा हो गया, R1, और इसे ले लेते हैं, R2, ठीक है, यह मान लेते हैं, just imagine करो, just हमने अपने तरफ से consider किया, यह loop, यह A, B, C, D, A, एक closed loop है, closed mesh है, ठीक है, अब इस में, हम क्या करेंगे, क्रिचॉफ्स voltage law apply करेंगे, voltage law basically क्या क्या रहा है, the sum of potential difference, the sum of potential difference in the closed mesh, or loop is always 0, पिछले वाले में, क्रिचॉफ्स current law ने क्या कहा था, the sum of the total current, at the junction point is 0, total, चाहे वो incoming हो, चाहे वो outgoing हो, उसका sum क्या होगा, 0, और यहाँ पे, क्रिचॉफ्स voltage law क्या कहा रहा है, कि तो voltage, sum of the potential difference, in a closed loop is 0, कहने का मतलब यह है, अगर हम circuit ले, A, B, C, D, A, A, B, C, D, A, तो इस A, B, C, D, में हम लिख सकते हैं, यह इसका statement का मतलब है, प्रूफ भी हो सकता है, बहुत असानी से प्रूफ कर सकते हैं इसको, देखो कैसे, V, A, B को हम क्या लिख सकते हैं, V, A, minus V, B, ठीक है, प्लस V, B, C को क्या लिख सकते हैं, V, B, minus V, C, प्लस V, C, D, को, V, C, minus V, D, प्लस V, D, A, को, V, D, minus V, A, is equal to 0, आप देखो, यहां से आप देखो, कि V, A, plus का और V, A, minus का, cancel हो गया, V, B, minus का होगा, तो plus का भी होगा, minus का V, C है, तो plus का V, C है, minus का V, D है, तो plus का V, D है, सारे cancel होगा, sum 0 आ गया, यहां पे हमने प्रूफ कर दिया, अच्छा, यही चीज आखर, उल्टा ले, लूप में हम, क्योंकि देखो, लूप में, जो मुमेंट है, वो हमारी मुमेंट है, कैसी ले सकते हैं, चाहब गो clockwise ले लो, चाहब गो anti-clockwise ले लो, it doesn't matter, so basically, हम यहां पे क्या लेने वाले है, ABCDA की जगे, second mesh में हम ले रहे है, ADCBA, तो भी कोई फरक नहीं पड़ेगा, आप देखो, बिल्कुल फरक नहीं पड़ेगा, आप यहां पे, इसे हम लिए सकते है, VAD, प्लस AD के बाद क्या है, DC, VDC, प्लस VCB, प्लस VBA, इक्वल्स टू, जीरो, तो अगर हम इसको भी open करेंगे, तो क्या हैगा, देखो, VAD मतलब, VA-VD, प्लस VDC, VD-VC, प्लस VCB, VC-VB, प्लस VBA, VB-VA, अगर आप देखो, इसमें यह भी कट रहा है, तो यहां पे क्या होगा, देखो, VA-Pलस का, माइनस का, माइनस का, VD, प्लस का, VD, माइनस का, VC, माइनस का, VB, प्लस का, VBC, देखीते क्या आगया, 0, तो दूसरे वाले मेश से भी यह, प्रूफ होगया, तो दिस वास, बेसिकली, लौ आफ कंजर्वेशन ओफ एनरजी, अभी, हमने प्रूफ कर था, धैट, फर्स्ट वाइज बेस्ड ओफ एनरजी का, कैसे है, यह देखना है, अच्छा, इस ही को हम दुबारा ले लेते है, यह जो हमारा स्टेटमेंट था, पहला वाना, VA-B, is equal to 0 circuit दुबर आपना लखे देख लेते हैं एक बार ये इस तरीके से है हमने rough circuit जो लिया था भी ठीक है ये हमारा E1 था ये E2 ये R1 ये R2 ये I1 ये I2 ठीक है अभी आसी रफ लिया था हमने इसी में अगर apply करके देखें this was A, B, C, D, A इसी में अगर ये apply करके देखें तो यहाँ पे देखो VAB VAB में क्या आप यहाँ एक चीज़ यहाँ पे note करना है आपने इसको use करने से पहले कि जो sell होता है जो हमारा sell होता है sell is a supplier और जो resistance है it is a consumer ठीक है अभी हमने sign convention नहीं पढ़ा है तो sign convention के बिना जब हम इसको समझ रहे हैं तो यहाँ पे जो हम sign लेंगे वो एक तरीके से लेंगे एक systematic manner में लेंगे कैसे ले रहे हैं sell अगर supply कर रहा है तो हम sell को ले रहे है positive और resistance जो consume कर रहा है इसको हम अभी ले रहे है negative सिर्फ इस part के लिए या भी आप sign convention पढ़ लेंगे तो आपकी सारी doubts clear हो जाएगी सिर्फ यहाँ पे use करने के लिए sell को मैं positive ले रहा हूँ और resistance को consumer is a negative तो देखो VAB के अगर हमें बीच में निकालना है तो E cell लगा है supplier है तो positive तो यहाँ से हम लिख सकते हैं VAB is equal to E1 अच्छा VBC में E2 भी है तो plus E2 यह भी sell है अब VCD में VCD में देखो V is equal to IR तो IR तो I1 R1 है लेकिन resistance हम negative ले तो minus I1 R1 और similarly VDA में भी देखो I2 R2 आ रहा है तो minus I2 R2 अभी आपको supplier consumer आपको पार्ट सिर्फ यहीं पे समझना है क्योंकि next slide में आपको एक ऐसा sign convention बताऊँगा जिसके बाद आपको sign की कोई दिक्कत आएगी नहीं is equal to 0 तो यहाँ से देखो हम लिख सकते हैं E1 plus E2 is equal to इन दोनों को दर ले जाओ यह क्या हो जाएगा I1 R1 plus I2 R2 ठीक है अब यहाँ पे आप इस चीज को समझो कि E1 plus E2 क्या चीज था E1 plus E2 था हमारा total supply ठीक है जितनी energy हम total supply कर रहे हैं और I1 plus R1 plus I2 plus R2 क्या था total consumption ठीक है तो यहाँ पे क्या परूफ हो गया total supply energy जो है वो total consumed energy के बराबर आ गई और इसी तरीके से हम रोग सेते हैं total supplied energy is equal to total consumed energy तो जिसके basis पे हम प्रूफ कर सकते हैं that second law is based on law of conservation of energy exam में आपके आप ही सकता है यह direct और indirect one marks में ही पूछ सकता है कि भई कि चौफ's first law के इस चीच पे बेज़ड है कि चौफ's second law के इस चीच पे बेज़ड है proof करने के लिए आ सकता है तो दोनों चीच आपके clear हो गई है first law is based on the law of conservation of charge second law is based on the law of conservation of energy अब सबसे important point आता है इसका sign convention sign convention देख लेते हैं sign convention पढ़ने से पहले सबसे पहले एक चीज अपने दिमाग में बिठा लो low to high always positive देखो अगर आप book के according जाओगे तो वहाँ पे resistance वाले part में हो सकता है कि जो हम पढ़ने जा रहे हैं उससे sign अलग लिया हो ठीक है बट मैं prefer करता हूँ कि जो मेरी advice ही रहेगी अगर आपको confusion case नहीं करनी है बिलकुल आसानी से आपको kichov's lock के numerical करने हैं तो सिर्फ एक बात याद रखो low to high always positive चाहे वो resistance वाले case में हो चाहे वो EMF के case में हो दोनों ही case में आप जो low to high is equal to positive अब देखो इसको apply कैसे करना है इसको तो आप याद कर लो low to high always positive अब low to high का यहाँ पर मतलब क्या है ये भी समझ लेते हैं सबसे पहले आते हैं for the sign of the EMF of the cell पहला वाला जो पार्ट है वो है for sign of EMF of the cell EMF of the cell में देखो अगर मालो ये एक cell लगा हुआ है तो ये जो लंबा वाला पार्ट है इसे हम लेते है positive terminal छोटे वाले पार्ट को लेते है negative terminal और current का direction होता है इस तरीके से ठीक है तो current का direction इस तरीके से positive की तरफ से जाता है और negative की तरफ से अंदर आता है तो इसका मतलब current का direction जो है वो हमारा positive से negative निकल रहा है और हमारी जो moment है जो हम loop में direction लेंगे जिसके according हम चलेंगे वो moment मान लेते हैं इस direction में है ठीक है? तो हमारी moment कहां जा रही है देखो positive से negative मतलब high से low जा रही है high से low और हमने अभी भी क्या पड़ा low to high positive लेना है यानि कि हम तो high to low जा रहे है हमारी moment EMF केस आप से ठीक है तो इस case में हम जो sign लेंगे E का वो negative लेंगे हमारा जो E होगा वो negative होगा इस case में मान लो यह E1 है तो यहाँ पर minus E1 यह E2 है तो minus E2 कहीं पर भी circuit में जैसे अभी अभी पीछे circuit E2 को ले लेते है अब मान लो मेरी moment इधर से ऐसे है ठीक है तो यहाँ से E minus से plus की तरफ आ रहे है तो यहाँ देखो यह क्या है low potential to high potential तो इस case में मैं क्या लेता low to high positive तो plus का E2 लेता इस case में according to this moment ठीक है तो यहाँ पे यह वाला part हो गया इसी का दूसरा part देख लेते है यह देखो यह positive है यह negative है current इदर जाएगा यह high potential पे है यह low potential पे है अब हमारी moment देखो कहां से अगर अब मेरी moment इस तरफ है इस direction में मतलब मैं low से high की तरफ आ रहा हूँ अब देखो मेरी moment है यह मतलब मैं low से high की तरफ आ रहा हूँ इस case में मेरा e क्या हो जाएगा positive हो जाएगा इस case में e क्या हो जाएगा positive अब कहीं पे भी आपका circuit में cell लागा होगा आप जो moment लोगे उसके according cell को देखना कि आप plus से minus की तरफ जा रहे हूँ या minus से plus की तरफ plus वाला high potential पे होता है minus वाला low potential पे होता है तो उसके according ही हो जाएगा ठीक है for the sign of EMF just look at the poles of cell simple sign देखना है EMF का poles पे देखो आपकी moment क्या है low to high है positive आएगा high to low है negative आएगा I hope it is clear now अब हम चलते हैं second part यह important है for sign of IR अब देखो इसमें बना लेते हैं इसमें भी दो part है पहले मान लेते हैं यह हमारा resistance है ठीक है यह हमारा resistance है और इस तरफ current है अभी इस part को मत देखो पहले हमसे समझ लेते हैं ठीक है इसी का second part भी देख लेते हैं यहाँ पही बतायता हूँ मैं यह हमारा resistance है R ठीक है और इस तरफ current है दोनों में current सेम है अब हम अपनी direction के according इसमें बात कर लेते हैं मान लो मेरी moment है इस तरफ यह है my movement मेरी moment इस तरफ है देखो current कहा जाएगा current हमेशा high potential से low potential के तरफ जाता है low to high नहीं जाता ठीक है current हमेशा high to low जाता है मान लो यह है इसको मैंने ऐसे रख दिया अब अगर इसके ओपर मैं कोई भी object रखूँगा वो slide ओ के नीचे जाएगा मतलब यह high पे है यह low की तरफ जाएगा low से वापस high लाने में हमें external work done करना पड़ता है ठीक है तो current भी high से low की तरफ जा रहा है अब हमारी moment और current की moment कहां से हो गए देखो high to low हो गई और high to low हो गई मतलब इस case में हम क्या लेंगे minus IR दूसरा चीज if along the direction move करेंगे तो हमारा IR क्या हो जाएगा negative देखो अभी अभी मैंने negative लिया है इस तरीके से भी याद असरते हो है इस ट्रिक की direction के along negative direction के opposite असान तरीका तो यह है लेकिन जो आपने अपना concept डेवलप करा है वो करा है low to high positive तो उसके according देखो हम high to low जा रहे है लेकिन सेम चीज अगर मेरी moment इस तरफ हो गई अगर my moment is in this direction means against the direction of current तो देखो current जाता है positive से negative मतलब high to low लेकिन अब आप जा रहे हो low to high की तरफ इस case में second वाले case में यह तो first case था second case में तो इस case में जो हमारा answer होगा वो plus का IRO अब यह देखो third point if we are moving against the direction of current then IRO is positive against the direction current के direction जाता हम इतर जा रहे है तो इस तरीके से आपको direction देना है दोनों ही case में best सबसे best तरीका है low to high positive देखो ठीक है low to high always positive देखो और उसके basis पे हम apply कर सकते है clear अब numerical करने से पहले कुछ चीज़े हैं जो आपको ध्यान में रखनी है सबसे पहले circuit को दुबारा बना लो कोई सा भी circuit है कोई कैसा भी circuit है चाहे वो complicated है चाहे वो easy है उसको आप दुबारा बनाओगे circuit को दुबारा बनाने से फाइदा क्या मिलेगा कि आपको उस circuit का idea हो जाएगा जैसे मैं आपको एक example के तौर पे circuit बना के दिखाता हूँ ठीक है एक roughly एक circuit ले लेते है ठीक है यहाँ पे EMF ले लेते है 24V और यहाँ पे भी एक EMF ले लेते है और यहाँ पे भी एक resistance ले लेते हैं टू ओम यह 6 ओम और यह ले लेते हैं 27V यह 4 ओम ठीक है इसको नाम देते हैं A B C D E F एक simple सा circuit ले लिया clear अब यह question दिया था मैंने इसको दुबारा बना लिया तो यह first point होगा आपका जब आप numericals करो गे तो this is the first point that you have to draw or redraw a circuit हम circuit को दुबारा बनाएंगे अपनी notebook में second है name the points अगर मालो यहाँ पर corner पर points में नाम नहीं दिये हैं तो पहले आप name points करो सब उसको points को name करो second है distribute current in the various branches अब देखो हम distribute current कैसे करेंगे आप यहाँ पर समझना है आपने distribute कैसे करेंगे मालो इससे हमारा यह 24 volt है इससे current आ रहा है इससे current आ रहा है i1 ठीक है इससे current आ रहा है i1 और इससे current आ रहा है i2 ठीक है इससे current i1 आ रहा है इससे current i2 आ रहा है f पर देखो f पर क्या point है f point पर हमारा क्या हो गया at f i1 plus i2 is equal to यहाँ पर ले लेते हैं i3 is equal to i3 now this is the first equation ऐसे equation बना नहीं है junction point लेना है जितना incoming current है वो outgoing के बराबर होगा कि CL में पढ़ा है हमने उसको use कर लिए फर्स्ट equation हो गई ठीक है देखो equation बनेगी जितने हमारी unknown quantities हो गई है कहीं कहीं पर आप ऐसे भी करोगे कि i3 ना लेके हम i-i1 i1-i2 ऐसे करके हम करेंगे जितने unknown quantities कमोंगे उतना फायदा होता है select the junction to apply KCL junction करें के एई चल यह हमने आप यह आफ पॉइंट पर junction select करके KCL अपलाई करा है यह हमने KCL अपलाई करा है ठीक कोई complicated जगह पर नहीं लेंगे select the loop and the mesh and prefer those meshes in which there are less component हाँ अब कौन सा mesh में हम KCL voltage law apply करने वाले यह important है इसको select करना है हम वो mesh लेंगे जिसमें less number of component है जैसे देखो अगर हम A, B, C, D ABCF लेते हैं इस वाले पार्ट में तो ABCF में 1, 2, 3, 4 फोर component है F, C, D, E, F लेते हैं तो इसमें 1, 2, 3 component है और अगर बड़ा वाला A, B, D, E, A लेते हैं तो 1, 2, 3 component है तो फाइदा हमें कौन सा रहेगा A, B, D, E, A लेने में क्योंकि इसमें 1, 2, और 3 component है और नीचे वाला लेने में F, C, D, E, F क्योंकि इसमें भी तीन कॉंपोनेंट ही, जितने संपल कॉंपोनेंट होगे, उतना फायदा मिले जाओ Apply Kirchhoff's Voltage Law, Apply Voltage Law apply करेंगे, ठीक है, number of equation उतनी बनेगी, जितने हमारी number of unknown quantities है और last में equation को solve कर देंगे, जैसे हम linear equation को solve करते हैं, equations बनाके, x, y को form में, आपने class 10 में भी करा होगा उसी तरीके से हमें यहाँ पर solve करना है, ठीक है, चलो, सबसे पहले start करते है Weedstone Bridge, देखो, Weedstone Bridge होता क्या है, इससे पहले मैं आपको एक बाब बता दूँ, कि class 12th के section A, experiment में second experiment और third experiment आपका इसी बे based है, Weedstone Bridge पे Weedstone Bridge मतलब application of Weedstone Bridge, that is a meter bridge और slide wire bridge पे ही based है, तो इसका theoretical topic को बहुत अच्छे समझना है, यह आपके वायवा का question भी है जो आपका external examiner आपसे पूछेगा, while doing the practical, अगर आपको यह practical a lot होता है, तो ठीक है, तो आईए start करते है सबसे पहले Weedstone Bridge होता क्या है, आपको सबसे पहले यह पता होना चाहिए, कि जो meter bridge है, जिससे हम आप क्या करने जा रहे हैं, हम एक unknown resistance को find करने जा रहे हैं मैं आपको पूरा का पूरा एक setup भी दिखा होगा कि lab में setup कैसे करते हैं, theoretically उसका circuit diagram कैसे बनाना है, सब कुछ और इसका practical already मैं बना चुका हूँ इस पे video, आप practical section में जाओगे class 12 में, उसमें experiment 2 और 3 को देखना वो इसी पे based हैं, तो basically सबसे पहली चीज़ जो आपको याद र unknown resistance accurately, ठीक है, इसको PO box भी कहते हैं, that is called the post office box, clear, अब इसमें क्या होता है, 4 resistance होते हैं, वीच सोन बीच का आपको देखों, left side में मेरे आपका diagram दिख रहा होगा, 4 resistance होते हैं, इसमें P, Q, R, X, ठीक है, यहाँ पे चलो S ले लिया है, वैसे generally मैं X लेता हूँ, that is called unknown resistance, unknown resistance, यह ज ठीक है, उसमें, यहाँ पे दिखा देखो, where X is unknown resistance, ठीक है, और basically इसका एक balance condition है, balance condition क्या है, जब इस circuit को हम working करेंगे, जब इसमें current flow होगा, तो एक ऐसा point आएगा, जहाँ पे current BD आम में नहीं जाएगा, BD आम में current ना जाने का मतलब है, कि galvanometer connected हैं पे, उसका deflection zero पे आ जा ठीक है, ठीक है, that means the current in galvanometer will be zero, यह है इसका balance condition, और जब ऐसा होगा, तब P by Q is equals to R by X हो जाएगा, ठीक है, यह इसका balance condition है, वो हम आगे proof करेंगे balance condition को, अभी यह याद रखो, when no current passes through the galvanometer, that means IG is equal to zero, when no current passes through galvanometer means IG is equals to zero, ठीक है, अब हमें derive करना है balance condition को, balance condition को derive करने का simple मतलब मैं आपको भी बता दू, कि हम यह derive करने जा रहे हैं, कि P by Q is equal to R by X होता है, ठीक है, यह derive करना है, इसी से हम unknown license आगे निकालेंगे भी formula, कैसे निकालेंगे, derive कैसे करना है, lecture number 9 अगर आपने नहीं देखा है, तो यह derivation में दिक्क law मैश में इसको करने के लिए, ठीक है, तो अगर यहाँ पर नहीं देखा है, कि पिछला lecture, तो यहाँ पर देखा है, कि साइन कर्वेंशन और किछोफ लोग, voltage law, second law, that is a lecture number 9 में, तो वो चीज आपको देखना पड़ेगा, otherwise यह वाला पार्ट नहीं हो पाएगा, तो अगर आ distribution of balance condition from Kirchhoff's law, balance condition को derive करना है, ठीक है, balance condition को कैसे, यह तो कोई circuit diagram है, सबसे पहले तो current distribute करते है, यहाँ से current निकल रहा है, मान लेते हैं, कि इस में से जो current निकल रहा है, that is I, ठीक है, अब यह I current यहाँ पर दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है, I current यहाँ पर दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है, पहला ले लेते हैं I1, ठीक है, तो यह वाला कितना होगा देखो, यह वाला current हो जाएगा, I minus I1, current distribution साई से देखना, I current जा रहा था, दो पार्ट में डिवाइड हुआ, एक I1 गया, तो दूसरा I minus I1, clear, अब यह आगे च यहाँ से current इधर चला गया, I, G, मतलब, I, G का मतलब current in galvanometer, I, G का मतलब I in galvanometer, ठीक है, अब I, G current इधर चला गया, तो यहाँ पर current कितना बचाएगा, इसमें, देखो, I1 current जा रहा था, इधर I, G चला गया, तो यहाँ हो गया, I1 minus I, G, ठीक है, current distribution को समयना है, I1 current जा रहा था, I, G इधर चला गया, तो I, G, में इसा I, जितना minus करोगे, वो current 25 आप में चला जाएगा, अच्छा, I minus I, 1 इधर से आ रहा है, और I, G इधर से आ रहा है, तो इसमें current कितना आएगा, देखो, इस आम में current कितना आएगा देखो इस आम में current आएगा I minus I1 और यह और IG आ रहा है तो इसको plus कर देंगे IG clear? अब आप इन दोनों को match करोगे देखो plus का I1 minus का I1 cancel हो जाएगा minus का IG plus का IG cancel हो जाएगा बचे आगया सिर्फ I तो यहाँ पे सिर्फ I current बचेगा ठीक है? यहाँ पे सिर्फ I current बचेगा मतलब जितना current हमारा आ रहा था circuit में उतना ही निकल रहा है इसका मतलब हमारा current distribution बिल्कुल सही है current distribution में कोई दिक्कत नहीं है मैं फिर से बतायता हूँ I current यहाँ से जा रहा है दो arms में निकला ऊपर वाला arm में जो गया वो I 1 नीचे वाले AD arm में जो गया वो I minus I 1 ठीक है? अब यह I 1 current फिर से B point पे जाके दो पार्ट में distribute हो रहा है एक BC arm में और एक BD arm में तो BD arm में जा रहा है IG current IG मतलब current in galvanometer ठीक है? तो जितना IG को I 1 से हम subtract कर देंगे वो आ जाएगा हमारा I 1 minus IG BC arm में ठीक है? और यह IG current जोड़ जाएगा जो AD में आ रहा था तो इसमें तीनों को जोड़ दो I minus I 1 plus IG वो इसमें है अब इन दोनों को जब add करोगे तो देखो minus का I 1 plus का I 1 cancel हो जाएगा minus का I G प्लस का I G cancel हो जाएगा सिर्फ I बचेगा तो total incoming current is equals to outgoing current. I hope this is clear now चलो अब हमें क्या करना है? हमें use करना है KVL in mesh KVL in mesh ABDA ABDA मैं moment लोगा इस तरीके से sorry clockwise मेरी moment होगी ABDA जिस तरीके से मैं लिखा है तो ABDA को कैसे लिखते है? numerical लोगे पार्ट में भी मैंने आपको बताया है VAB plus VBD plus VDA is equal to 0 ध्यान रहे आपको यह चीज़ मैं clear कर दूँ की potential VAB plus VBD plus VDA is equal to 0 मैंने कहां से रिखा है? Krichoff's voltage loss that the sum of the potential difference in a closed loop is equal to is always 0 or equal to 0 that is the second law of Krichoff's law ठीक है? अगर आपको लग रहा है कि यह मैंने कहां से लिखा है? तो मैंने अपनी तरह से नहीं लिखा है मेरे पास कुछ नहीं है मैंने जो आपको पिछले lecture में पढ़ाया है यह महां से लिखा है तो यह आग गया हमारा अब देखो VAB sign convention यूज़ करेंगे याद करो हमारा जो main motive था sign convention का वो क्या था? low to high always positive उसको यूज़ करेंगे EMF के लिए भी और cell के लिए भी sorry resistance के लिए भी तो देखो AB branch में देखो VAB हमारा moment और current का moment सेम है यह भी एक trick था कि हमारा moment current का moment अगर सेम होगा तो उसक में हमारा क्या हो जाएगा? high to low और high to low या फिर इंदर direction of current हमारा negative जाएगा मतलब यह हो जाएगा minus I1 into R R हमारा P है मतलब यह resistance जो है P S का नाम ठीक है? चलो दूसरा देखते है VBD BD में भी हमारा direction current का direction सेम है अच्छा galvan meter के direction को हम RG लेंगे resistance को galvan meter के resistance को क्या लेंगे? RG तो देखो BD में जब हम जाएगे तो IG into RG और current के direction के लोंग जा रहे है तो negative तो minus IG into RG अच्छा DA में देखो हमारा direction current के direction के opposite हो गया अब देखो current के direction के opposite हो गया मतलब positive क्यों? क्योंकि हम low to high जा रहे है current high गलो हो जाता है तो हमारा positive हो गया तो ये कितना आएगा? plus का plus के I minus I1 into R equal to 0 ये हो गया हमारा इस को मान लेते हैं equation number 1 ठीक है? चलो same using kvr in mesh BCDB चलो BCDB में भी हम एक mesh यूज कर लेते हैं तो देखो क्या बनता है using kvr in the mesh BCDB अब देखो BCDB में भी अगर हमें क्या लेकाना है वही चीज़ लगानी जो अभी लगाया था हमारा moment है इस तरीके से ठीक है? same moment ऐसी रहूँ हमे moment chain नहीं कर रहा BC अब लिखा भी उसी तरीके से देखो BCDB BCDB अब BC में देखो BC में हम along the direction of the current जा रहे है ठीक है? along the direction of the current means negative तो यह हमारा along the direction वाला part क्या आ जाएगा इस case में पहले सब इसको ऐसे लिख लो VBC plus VCD plus VDB is equal to 0 फिर से मैं आपको बता दूँ कि यह VBC plus VCD plus VDD हमने कहां से लिखा है? हमने यह लिखा है Krichoff's voltage loss सम of potential difference in a close loop is 0 ठीक है? अब देखो VBC में B से C में along the direction है तो minus K I1 minus IG और resistance कितना है? Q ठीक है? VCD C से D में देखो हमारा direction current के opposite हो गया तो यह plus का आएगा plus का क्या? I minus I1 plus IG ठीक है? into यह हमारा S की जगे X है into X और VDB DB देखो अगें से direction current है यह भी plus का हो जाएगा plus का IG into RG equal to 0 इसको ले लेंगे equation number 2 अब equation number 1 और equation number 2 को देखो equation number 1 और equation number 2 को देखो हमें put करनी है यह condition under balanced condition balanced condition क्या कहती है IG हमारा 0 बा balanced condition क्या कह रहा है कि current in galvanometer नहीं होगा galvanometer deflection नहीं show करेगा बत्तमीज है galvanometer अब उसकी बत्तमीजी को अटाओ हमें क्या करना है IG को क्या होता है जो बत्तमीजी होता है मुझे अटा देते है IG को हटा दो ठीक है IG is equal to 0 है कोई दिखकर नहीं है अब देखो यहाँ पे लिखेंगे from equation 1 from equation 1 from equation 1 जी नहीं है क्यों है from equation 1 देखो IG को हटा दो यह IG 0 हो गया तो यह पड़ा पार्ट 0 हो गया तो बचा क्या देखो इधर भी apply कर दो same चीज इधर भी apply कर दो ठीक है जैसे from equation 1 था यहाँ ले लेते है from equation 2 from equation 2 अब इसमें भी देखो balance condition रखना है और balance condition क्या है IG equal to 0 IG equal to 0 है तो देखो यह पार्ट तो वैसी 0 हो गया याला पार्ट भी 0 हो गया और यह वाला पार्ट भी 0 हो गया ठीक है तो इसको equation को कैसे लिखेंगे इस equation को लिखेंगे हम minus के i1 q plus i minus i1 into x equal to 0 और हम लिख सकते हैं i1 q is equal to i minus i1 into x this is equation number 4 एक बात का ध्यान रहे minus i1 q उधर जाएगा तो plus का होगा उस पार्ट को मैंने पहले लिखा है आपको एक confusion ना हो कि यह minus से plus क्यों हुआ यह minus का पार्ट उधर ले जाओ plus का होगा उसको पहले लिख दिया इसको बात ने लिख दिया ठीक है अब equation number 3 को हम क्या करेंगे divide कर देंगे dividing यह देखो लिखा है ना dividing equation 3 and 4 equation 3 और 4 को अगर हम divide करते हैं तो देखो हमारा answer क्या बनेगा हमारा answer बनेगा i1 p upon i1 q is equal to i minus i1 into r upon i1 i1 cancel क्या बच्चा p by q is equal to r by x बिलकुल शुरू में मैंने आपको यही बताया था this is the balanced condition this is the balanced condition this is the balanced condition यहाँ पर मैंने आप अल़री लिख देथा कि हमें यही प्रूफ करना है यह पूरा का पूरा प्रूफ है बिलकुल सही तरीके से step by step जो आपको करके आना है ठीक है this is the condition of the balanced wheat stone bridge clear है इसको आप note कर सकते हूँ next चलते है इसका advantage देख लेते है advantage क्या है it is a null method यह याद कर लो it is a null method ठीक है internal resistance and the galvanometer do not affect the null point internal resistance हमारा यहाँ पर of galvanometer होगा internal resistance of galvanometer also the resistance of the voltmeter and emitter small a do not affect the measurement as they are not involved in the process हम emitter, voltmeter जो भी है उसके भी internal resistance को हम ignore कर रहे है हम उसको consider नहीं कर रहे है क्योंकि वो इस process में involved नहीं है ठीक है हाला कि internal resistance of galvanometer is also not included because हमें तो महाँ पर current zero चाहिए galvanometer की branch में ठीक है तो यह इसका advantage है चलो अब इसके application की बात करते हैं अब यहाँ पर सबसे important point है यह थोड़ा practical purpose पर भी है practical point of view से भी यह हमारा important है application of wheatstone bridge that is a meter bridge or slide wire bridge इसका already detailed experiment मैं already करा चुका हूँ जिसमें lab तक गए थे हम और lab में जाके जो हमने perform किया था उसको मैंने यहाँ पर reading के साथ explain कर रखका है अगर आपने वो video नहीं देखिया है तो you should watch क्योंकि वहाँ पर आपका दो चीज एक साथ clear हो रहा है that is a practical and theoretical part together okay so let us move to the application of wheatstone bridge it is the simplest form of wheatstone bridge ठीक है सबसे पहला क्या है meter bridge क्या होता है it is the simplest form of wheatstone bridge किस principle पर बेस्ट है अभी अभी जो हमने निकाला है that is P by Q is equal to R by X इस पर बेस्ट है clear theory क्या है वही हमें unknown resistance find करना है to find the unknown resistance for the resistance wire given wire में जिसका cross section resistivity and area constant होगा ठीक है R is directly proportional to length ये वाला part है अब इसके basis पर देखो सबसे पहले जो हमारी जरूत चीज है वो है इसका circuit diagram समझना अब इस पर principle हो गया theory हो गया इसका circuit diagram समझना हमारे लिए important है चलो इसका slide पर देख लेते है actual में जो हमें lab में मिलेगा वो ये है actual lab setup अब lab में करने से पहले जो हमें circuit diagram बनाना है वो ये है ठीक है इसी circuit से ये जोड़ा है देखो ये जो पूरा का पूरा meter बीज है वो ये वाला part है अब देखो ये जो पार्ट है इस पार्ट पर resistance इसको बोलते है resistance box ये लगा है resistance box ये galvanometer जोकी से connected है this is galvanometer and jockey ये वाला part देखो यहाँ पर एक आर resistance wire लगी होगी this is resistance wire जिसको हम लेंगे x ठीक है ये battery और switch से connected है ठीक है the same thing is connected with the battery and key ये ये वाला part है अब देखो हम क्या कर रहे है मानलो इस point पर हमारा null point आया मतलब इस point पर हमारा ig equal to 0 है तो इस वाली को length को हम लेंगे l और ये कितना हो जाएगा 100 minus l ठीक है ये वाला part 100 minus l ये वाला part और ये वाला part लेंगे हम l clear length और 100 minus l अब इसी का equivalent circuit ये है देखो P point ये है यहाँ पर resistance लगा है Q point ये है ये लगा है ठीक है ये point B है देखो A, B और B, C के बीच में A, B के बीच में P है ये P B, C के बीच में Q है B, C के बीच में Q है अब देखो ये R है resistance box ये देखो A, D के बीच में यहाँ से A से लेके D तक जाओगे ये resistance box ये है R और D से लेके C तक आओगे तो X है D से C तक X है ठीक है अब ये part current distribution में अब इसमे current distribution नहीं करना है क्योंकि हम यहाँ पे कोई कर्चॉप्स law apply नहीं कर रहे है हम सीज़े यूज़ करेंगे आपको देखो ये याद रखना है R is directly proportional to the length resistance आपा length के directly proportional है इस हिसाब से अब देखो ये हमारा circuit diagram है जो भी हमने कर रहा था इस हिसाब से resistance of the section AB क्या होगा AB का resistance किसके बराबर है P के बराबर है और P किसके proportionally directly length of L P इस circuit के हिसाब से ये है L P का length ये वाला ठीक है और ये वाला length है L Q ठीक है L P ही L है जहान रहे L P ही L लेंगे हम बाद में और L Q को ही 100 minus L लेंगे हम last में तो हमारा जो resistance वाला part है P वाला part किसके proportionल हुआ length के resistance is directly proportional to length that is L P जो हमने null point निकाला है ठीक है from 0 section of arm BC आप देखो BC arm में ये Q है और Q किसके proportionल होगा L Q के तो Q is proportional to L Q चलो अब इस part को बहुत ही सुन्दा तरीके से हम इसको use करेंगे ठीक है balance condition क्या थी balanced condition is P by Q is equal to R by X balance condition is P by Q is equal to R by X चलिए ये बात भी ठीक है P by Q की जगे हम क्या लिख सकते हैं P by Q की जगे लिख सकते हैं L P by L Q is equal to R by X अभी अभी मैंने आपको क्या बताया L P L के बराबर है L Q 100 minus L के बराबर है तो हम ये लिख सकते हैं और L P की जगे L अपन L Q की जगे 100 minus L is equal to R by X ध्यान रहें इस बात से आपको पता होना चाहिए कि हम निकाल क्या रहें हम निकाल रहें X that is unknown resistance तो हम यहां से निकाल सकते हैं X is equal to यहां लिख लो और X is equal to इसको अटा दो X is equal to X यहां पर आएगा 100 minus L उपर जाएगा तो यह जाएगा यह हो गया X that is unknown resistance X that is unknown resistance यहां से हमारा फॉर्मला निकाल गया X निकालने का फॉर्मला that is unknown resistance आप इसको पूरा यूज कर सकते हो यही theoretical part है जो आपको lab में activity जब करोगे उससे पहले आपको show करना पड़ेगा theory part में यही फॉर्मला है जिससे हमारी सारी reading निकलेगी इस experiment की ठीक है चाहे आप law of combination of resistance को आप verify कर रहे हो या फिर आप unknown resistance निकाल रहे हो दोनों अलग-अलग experiment है इसी पे based ठीक है तो I hope यह chapter sequence से आपको पूरा मिल चुका है clear हो गया होगा अब हम chapter number 4 start करेंगे next playlist से ठीक है धीर धीरे इसके numericals भी आते रहेंगे please do like, subscribe and share this अगर आपको यह पसंद आए thank you